Hello everyone, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई तो कर रहे हैं, कर रहे हैं ना? अगर हाँ तो फटाफट जल्दी से आ जाइए और ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर कीजिए, क्योंकि मैं पूनम प्रजापत कक्षा 12वीं रसायन विज्ञान में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। बच्चों जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट क्लास को शेयर कर दो ताकि सभी बच्चे आज जो हम नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं उसको पढ़ सकें और इसमें से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं उनको भी देख सकें, राइट? तो जल्दी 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 शेयर करो और जितने भी बच्चे अब तक आ चुके हैं फटाफट लिख दो कि आप सब बहुत ही अच्छे हैं और पढ़ाई कर रहे हैं। जल्दी कीजिए फटाफट ताकि मैं शुरू कर सकूं। जल्दी करो भाई। ओके जी, चलें। अच्छा रुकूं? क्यों क्यों रुकना है भाई? हमेशा एक ही बात होती है ना, बस पढ़ने के मामले में रुक जाओ, बाकी सब काम तो आराम से एंजॉय करना हो, कहीं पर भी कहीं जाना हो, हमेशा तैयार रहते हैं हम, है ना? नहीं, अपने को अब पढ़ना है, पढ़ने पे ध्यान देना है। जरूरी है कि अपन जो काम कर रहे हैं वो केवल और केवल अभी के लिए जो जरूरी है वो केवल स्टडी है बेटा, पढ़ाई का कोई भी विकल्प नहीं होता है। ठीक है, तो शुरू कर दूं? आइए बेटा, हमने अपने चार चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। पहला विलयन, दूसरा विद्युत रसायन, तीसरा क्या, तीसरा है केमिकल काइनेटिक्स, और चौथा चैप्टर, चौथा चैप्टर था आपका क्या, ये जो आज हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं डी और एफ ब्लॉक। नाउ हम शुरू करेंगे अपना पांचवा चैप्टर जिसका नाम है क्या, उपसहसंयोजक यौगिक। नाम तो आपने सुना है, टेंथ में भी नाम आता है, इलेवेंथ में भी आता है, ट्वेल्थ में भी आता है, लेकिन हर जगह जब भी नाम लिया जाता है तो कुछ कुछ चीजें जो होती है वो बदल जाती है। यानी कहते हैं ना, एक ही शब्द के कई अर्थ अलग अलग नजर आते हैं, वही यहाँ पर किए गए हैं। उपसहसंयोजक यौगिक क्या होते हैं, किस प्रकार से बनाए जाते हैं, वो सब हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। और साथ ही आज हम क्या पढ़ने वाले हैं उसके बारे में भी एक नजर डालते हैं, ताकि हमें पता चल जाए कि हम आज कौन सा टॉपिक डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, राइट? तो आज हम पढ़ेंगे क्या? आज हम पढ़ेंगे द्विक लवक, संकुल लवण और लिगेंड का वर्गीकरण। आप में से कई बच्चे सोच रहे होंगे मैम ये क्या होता है। डोंट वरी, आपको कुछ भी सोचने जैसा नहीं है, क्योंकि ये सब बातें, ये शब्द जो शब्द मैंने यहाँ लिखे हैं बड़े बड़े भारी भारी, वो सब मैं बताऊंगी। ओके, बस आपको इतना करना है कि एक बार क्लास को शेयर कर दो, लाइक कर दो जितने भी बच्चे आए हैं, और एक प्रॉमिस कर दो क्या कि एंड तक मेरे साथ जुड़े रहोगे। ओके, तो चलिए जी शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक जिसका नाम है क्या, द्विक लवण। अब आप सोच रहे होंगे मैम आज रिवीजन नहीं होगा क्या? आज रिवीजन कैसे भाई, आज तो अपना नया टॉपिक शुरू हो रहा है, आज तो अपन अपना पांचवा चैप्टर शुरू करने वाले हैं, राइट। तो आज नहीं, अब आज जो पढ़ेंगे उसका कल क्विक रिवीजन होगा। वैसे तो मैंने रिवीजन दे दिया है चैप्टर्स के बारे में बताकर। ओके, तो सबसे पहला टॉपिक क्या है बेटे? सबसे पहला टॉपिक है क्या? आपका द्विक लवण, राइट। अच्छा, द्विक लवण क्या होते हैं इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, आपको बात पता चल जाएगी कि ये होते क्या हैं। क्लियर? तो अब चलते हैं अपन इसकी परिभाषा की ओर। तो परिभाषा क्या है, कैसे है, परिभाषा क्या है, इसे किस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, वो सब अपन एक बार देख लेते हैं ताकि आपको बात समझ में आ जाए। आ जाओ फटाफट जल्दी से। द्विक मतलब दो, लवण मतलब जिसमें धनायन और ऋणायन होता है। लेकिन जब अपन बात करते हैं सबसे पहले उप सहसंयोजक की, तो उसका मतलब क्या है? उपसहसंयोजक का मतलब होता है कि आपके पास कोई भी एलिमेंट है, जैसे कि अपने पास कार्बन है, ऑक्सीजन है, राइट। अगर कार्बन ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन दे रहा है पर ऑक्सीजन कार्बन को नहीं दे रहा है, केवल कार्बन ही ऑक्सीजन को दे रहा है, तो उस दौरान उनके मध्य जो बंध बनता है वो बंध कहलाता है। कौन सा बंध? उपसहसंयोजक बंध। क्या कहलाता है बेटे? उपसहसंयोजक बंध। बात समझ में आ गई। वहीं पर अगर आप इन बंधों से युक्त यौगिक की बात करें तो उस यौगिक को हम क्या कहेंगे बेटा? उस यौगिक को हम कहेंगे उपसहसंयोजक यौगिक। बात समझ में आ गई, बात क्लियर हो गई। अब उपसहसंयोजक यौगिक में हमेशा ध्यान रखो, आज ही मैं क्लियर कर रही हूं कि कोई भी यौगिक जब बनता है तो उसमें जो एटम्स होते हैं वो एटम हमेशा दो इलेक्ट्रॉन जो होता है वो दान करता है। एक एटम दूसरे एटम को कितने इलेक्ट्रॉन दान करता है बेटे? दो एटम दान करता है। दो इलेक्ट्रॉन दान करेगा और कौन सा बंध बनाएगा? इस प्रकार एरो की तरह बनने वाला बंध उपसहसंयोजक बंध बनाता है। बात समझ में आ गई, बात क्लियर भी हो गई होगी, राइट। तो अब जो यौगिक आप देखेंगे, कुछ मॉलिक्यूल्स जो है इस तरह बनाए जाते हैं। तो उन मॉलिक्यूल्स में अपन बात करते हैं बेटे कि आपके पास इस प्रकार बनने वाले जो यौगिक हैं वो यौगिक किस किस प्रकार के हो सकते हैं। तो कहा गया कि जब आप इनकी बात करते हैं तो ये दो प्रकार के हो सकते हैं। उपसहसंयोजक यौगिक में अपन जब बात करते हैं तो दो प्रकार के लवण होते हैं, द्विक लवण और होता है बेटा क्या, संकुल लवण। संकुल लवण, ठीक है राजा, ओके। तो द्विक लवण और संकुल लवण में इनको क्यों वर्गीकृत किया गया? तो कहा गया कि कुछ कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जो अगर आप पानी में उनको यदि डिसॉल्व करते हैं, यानी पानी के अंदर उन्हें घोलते हैं, तो वो पूर्णतया आयनित हो जाते हैं, पूर्णतया आयनित हो जाते हैं। वहीं पर यदि मैं बात करूं कि अगर संकुल की बात करूं तो ये पूर्णतया आयनित नहीं होते हैं, पूर्णतया आयनित नहीं होते हैं, यानी अपनी मूल अवस्था को नहीं छोड़ते हैं, जैसे वो हैं वैसे ही रहते हैं। तो इस प्रकार संकुल यौगिकों को दो प्रकार से डिफाइन किया गया, द्विक लवण और संकुल लवण, राइट। अब अपन आप बात करेंगे किसकी, द्विक लवण की। तो द्विक लवण का आइडिया तो आपको सबको लग ही गया है क्या होता है, तो चलिए देख लेते हैं क्या कहते हैं। वे योगात्मक यौगिक जो ठोस अवस्था में क्वांथी होते हैं परंतु जलीय विलयन में पूर्ण रूप से आयनित हो जाते हैं, उन्हें द्विक लवण कहते हैं। इन्हें जालक लवण भी कहा जाता है। जालक शब्द का अर्थ होता है कि आपके पास जो मॉलिक्यूल्स हैं वो इस तरह से अरेंज होते हैं, एक जाल के रूप में अरेंज होते हैं। घर में सबके जाल होते हैं ना, ऊपर की तरफ लगा हुआ होता है ना, एक जाल सा बना होता है जो आयरन की प्लेट से ढका हुआ होता है, वैसा ही जाल पाया जाता है। तो बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। चलूं आगे, ओके डन। तो ये बातें तो हो गई आपकी क्लियर, आपको समझ में आ गया। अब आता है इसके एग्जाम्पल की ओर नजर डालें तो carnallite K C L M G C L two dot six H two, potash alum जिसे फिटकरी भी कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, फिटकरी का रासायनिक सूत्र बताओ और क्या ये एक संकुल लवण है? नहीं, ये पानी में डालने से पूरी तरह से घुल जाता है। ये आपको पता है ना बात कि पानी में डालने से घुल जाता है कि नहीं पता है? पता है ना, बिल्कुल पता होना भी चाहिए, क्योंकि पानी को शुद्धिकृत करने के लिए हम उसके अंदर क्या डालते हैं, फिटकरी डालते हैं। तो K two S O four, A L two S O four का whole thrice dot चौबीस एच टू ओ। क्लियर, बात समझ में आ गई। मोर लवण या क्रिस्टलीय फेरस अमोनियम सल्फेट, जिसका फॉर्मूला होता है F E S O four dot N H four का whole twice S O four dot six H two O. अब आप में से कई बच्चे ये सोचते होंगे कि ये चौबीस एच टू और सिक्स एच टू क्या है। बेटा ये जो मॉलिक्यूल वाटर का मॉलिक्यूल रखा गया है ये क्रिस्टलीय जल होते हैं। क्या होते हैं बेटे? क्रिस्टलीय जल होते हैं। और क्रिस्टलीय जल का मतलब क्या होता है? क्रिस्टलीय जल वो जल होता है जो एक निश्चित आयतन में, किसी मॉलिक्यूल के निश्चित आयतन में उपस्थित होता है। मॉलिक्यूल के क्या निश्चित आयतन में उपस्थित होता है, उसे अपन क्या कहते हैं? क्रिस्टलन जल कहते हैं। ओके, बात समझ में आई। इसलिए ये क्रिस्टलन जल है जो क्या होता है, एक निश्चित मात्रा में उपस्थित होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो फटाफट लाइक कर दो और लिख दो यस मैम। अरे देखो बातें मत करो, आज नया चैप्टर है, इतना जोश के साथ मैं पढ़ा रही हूँ, तो आप में भी वो जोश होना चाहिए। चलें बातें बाद में करना, आ जाओ। अब आता है अगला संकुल यौगिक या उपसहसंयोजक यौगिक या संकुल लवण। तो आपको पता है ये पूर्णतः आयनित नहीं होंगे, अपने अस्तित्व को नहीं खोते हैं। तो एग्जाम्पल पहले परिभाषा देखो, जो ठोस तथा विलयन विलयन दोनों अवस्थाओं में स्थायी होते हैं परंतु आयनित नहीं होते हैं। जैसे क्या C U N H three का होल फोर एस ओ फोर, जिसे आप यदि तोड़ते हैं तो ये इस तरह टूटता है, ये प्लस का यहाँ पे लिख दो प्लस टू और यहाँ लिख दो क्या माइनस टू। तो अब बात समझ में आ गई, हाँ या ना? तो संकुल का मतलब क्या, संकुल का आप मतलब क्या चाहते हैं, ध्यान दो। आपके पास हमेशा जब भी आप संकुल की बात करेंगे तो आपके पास हमेशा डी ब्लॉक की धातु होगी, एक तो पहली बात, ठीक है। और डी ब्लॉक की ही क्यों होगी? क्योंकि डी ब्लॉक की इसलिए बताई गई है क्योंकि इनके पास रिक्त डी कक्षक होता है, इसलिए ये क्या होते हैं, इसलिए ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकते हैं। और संकुल यौगिक ही एकमात्र ऐसे यौगिक हैं जिनमें जो धातुएं होती हैं वो धातुएं हमेशा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती हैं। क्या करती है? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती है। जनरली धातुएं इलेक्ट्रॉन का दान करती हैं, लेकिन संकुल यौगिकों में इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करती है। बात समझ में आ गई? फटाफट यस मैम लिख दो। क्लियर हो गई बेटा बात? ओके डन, कोई दिक्कत नहीं है।
तो अपन देखते हैं कि यहाँ पर अपन ने जो बातें की है, तो यहाँ ये कह रहा है कि आपके पास जो संकुल है उसमें धातु है और आयन है, ठीक है। और ये जो आपस में मिलकर ये जो टूटा नहीं है, ये जो टूटा हुआ भाग नहीं है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, संकुल कहते हैं। और जो भाग टूटकर अलग हो गया है उसे हम लोग क्या कहते हैं, साधारण आयन कहते हैं। क्या कहते हैं बेटे, साधारण आयन कहते हैं। बात समझ में आ गई, बात क्लियर हो गई, तो फटाफट लिखेंगे yes ma'am, okay okay okay. चलूं आगे, डन। आ जाओ बच्चों। अब देखो जी, ये कह रहा है कि केंद्रीय धातु परमाणु तथा लिगेंड के मध्य बना उपसहसंयोजक बंध, जिसमें लिगेंड दाता तथा केंद्रीय धातु परमाणु ग्राही का काम करता है। इस प्रकार बनी संकुल को संकुल यौगिक कहते हैं। जरा ध्यान दो। और उपसहसंयोजक सत्ता, समन्वय सत्ता या फिर केंद्रीय धातु परमाणु। बच्चों, सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। बेटा आपके पास में क्या है, आपके पास में एक फॉर्मूला दिया है जो इस प्रकार है, C U N H three का होल फोर और ये बंद कर दिया और यहाँ लिख दिया एस ओ फोर, ठीक। बस यहाँ ध्यान दो, आप सब इस तरफ ध्यान दो, अभी मैं सबका अर्थ समझा दूंगी, ठीक है। आपके पास एक कंपाउंड है जो बड़े कोष्टक में लिखा हुआ है, उसे संकुल यौगिक कहते हैं। क्या कहते हैं, संकुल यौगिक, ठीक है। इस संकुल यौगिक में क्या है बेटा, ये क्या है, केंद्रीय, केंद्रीय धातु परमाणु, ठीक। और ये क्या है, लिगेंड। क्या है बेटा ये, लिगेंड। अब लिगेंड क्या होते हैं, केंद्रीय धातु परमाणु क्या होता है, संकुल यौगिक तो पता चल गया। और इसे कहते हैं बेटा साधारण आयन। क्या कहते हैं राजा, साधारण आयन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कह रहा है कि केंद्रीय धातु परमाणु वो होते हैं जो क्या करते हैं, लिगेंड के साथ जुड़ते हैं और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं। केंद्रीय धातु परमाणु वह होता है जो लिगेंडों के साथ जुड़कर उपसहसंयोजक बंध का निर्माण करता है और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। ठीक बात है, ठीक है। वहीं पर आप देखें कि लिगेंड क्या होते हैं, तो कहा गया कि लिगेंड कौन होता है, लिगेंड वह दाता परमाणु होते हैं, लिगेंड वह दाता परमाणु होते हैं जो क्या करते हैं, केंद्रीय धातु परमाणु को इलेक्ट्रॉन युग्म दान करते हैं। बात समझ में आ गई, बात क्लियर भी हो गई होगी। तो क्लियर हो गई बात, केंद्रीय धातु परमाणु। अब आता है समन्वय सत्ता, जहां पर केंद्रीय धातु और लिगेंड स्थित होते हैं, जहां पर रखे जाते हैं, उस परिसर को क्या कहा जाता है? उस परिसर को समन्वय सत्ता कहा जाता है। बात समझ में आ गई? तो यस मैम लिख दो फटाफट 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 जल्दी से। चलूं आगे? ओके चल आइए जी, अब आता है लिगेंड क्या होते हैं। तो लिगेंड की परिभाषा मैंने बता दी है। परमाणु या परमाणुओं का समूह है जिसमें कम से कम एक लोन पेयर होता है, एक लोन पेयर होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उसे लिगेंड कहते हैं। ठीक है, लिगेंड कहते हैं। लिगेंड का वह परमाणु जो लोन पेयर को इलेक्ट्रॉन त्यागता है उसे दाता परमाणु कहते हैं। क्या कहते हैं? दाता परमाणु कहते हैं। बात समझ में क्लियर हो गई बेटा? अब ये लिगेंड कितने प्रकार के होते हैं तो एक बार उस पर नजर डालते हैं। कितने प्रकार के होते हैं तो लिगेंड का वर्गीकरण। अब जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे कि लिगेंड को जब क्लासिफाइड किया जाता है बेटा, तो लिगेंड जो होता है वो एक दंतुक, द्विदंतुक और त्रिदंतुक और षटदंतुक और बहुदंतुक। ठीक है, एक दंतुक का मतलब क्या होता है जरा सा भी ध्यान दें। एक दंतुक का मतलब होता है जो किसी केंद्रीय धातु परमाणु अम को एक ही इलेक्ट्रॉन युग्म दान करता है या जिसके पास एक ही दाता परमाणु होता है। जिसके पास एक ही दाता परमाणु हो या फिर यूं कहूं जो एक इलेक्ट्रॉन युग्म दान कर रहा है, राइट। द्विदंतुक में दो इलेक्ट्रॉन युग्म, त्रि में तीन इलेक्ट्रॉन युग्म, षट में छह, बहु में छह से ज्यादा। और जब छह से ज्यादा हो जाते हैं तो वहां पर किलेट वलय बन जाती। ओके, बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर हो गई होगी। समझ में आई बात तो फटाफट इसको उतारेंगे ताकि आप अच्छे से इसको नोट कर सकें। अभी मैं एग्जाम्पल दिखाऊंगी, ऐसा नहीं है। चलो जी चलो आ जाओ। लिगेंड में दाता परमाणु की संख्या के आधार पर तो सबसे पहले एक दंतुक, एक दाता परमाणु, जैसे N H three H two, R N H two, R N H, R three N C L B R, ये सब क्या करते हैं बेटा? ये सब केवल और केवल एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन युग्म किसको? केंद्रीय धातु परमाणु को दान करते हैं। और कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए, बात समझ में आ गई होगी। तो ये कहते हैं कि द्विदंतुक में जैसे एथेन वन टू डाई एमीन, देखो बेटा इसका फॉर्मूला ये होता है C H two C H two ethane one two di amine. तो पता है क्या होगा? तो ये नाइट्रोजन जो है वो क्या करेगा, ये नाइट्रोजन भी क्या होगा, केंद्रीय धातु परमाणु को इलेक्ट्रॉन युग्म दान करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से ये द्विदंतुक कहलाता है। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। चलूं आगे, एक दंतुक द्विदंतुक का मीनिंग समझ में आया, बात क्लियर हो गई, तो चलते हैं आगे। फटाफट उतारेंगे जल्दी से। मैं देखती हूँ कई बच्चे बोलते हैं कमेंट में कि मैम हमें उतारने का समय नहीं मिला है। अरे मैं कह तो रही हूँ, आप जब मैं पढ़ा रही हूँ तो उसके बाद में इन चीज़ों को ठीक से नोट कर लें और डिस्क्रिप्शन में जा कर के आप ये बात भी देख लें कि वहाँ पर आपको जो होमवर्क दिया गया है वहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, राइट। तो पीडीएफ भी वहाँ पर आप ले सकते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं। तो चलो आगे, तो लिख दो फटाफट। यस मैम, जल्दी लिखो जल्दी लिखो, बातें कर लो तुम, कर लो कर लो, क्योंकि बातें तो करनी है ना, वो नहीं की तो कम मतलब क्या है। देखो बेटा हम इतना मेहनत कर रहे हैं किस लिए, कि हमारे बच्चों के डाउट्स क्लियर रहें। हम इतनी इसीलिए इतना टाइम देकर चीजों को क्लियर कर रहे हैं, तो आप भी तो पढ़ाई पे ध्यान दो, पढ़ाई पे ध्यान दो बेटे। चलो आ जाओ जी। अब त्रिदंतुक में देखो क्या है, तीन दाता परमाणु, डाई एथिल ट्राई एमीन। देखो जरा ध्यान दो, एथिलीन डाई एमीन जो फॉर्मूला है ना, उसको सारी चीजें क्लियर हो जाती है, एक और दो, ठीक है। अब पता है क्या होगा, अब यहाँ पर N H two, N H two और यहाँ पर क्या आ गया एन एच टू, यहाँ पर केवल एक, ठीक है। Di ethyl, di ethyl triamine, एक दो तीन, एक दो तीन, तीन दाता परमाणु हो गए, तो क्या हो गया त्रिदंतुक। ओके चले, बात समझ आ गई, बिल्कुल बिल्कुल। चलते हैं आगे, जल्दी से फटाफट नोट कर लो जल्दी। आगे आता है षटदंतुक। चतुर्दंतुक में क्या होगा, यहाँ पर चार आ जाएंगे, पांच में फिर पांच जुड़ जाएंगे, छह में देखो ethylene diamine tetra acetic acid, जरा ध्यान देंगे बेटा, सी एच सी एच, यहाँ पर भी दो एन एच टू लगा दो, यहाँ पर भी दो, यहाँ पर भी दो एन एच टू लगा दो, यहाँ पर भी दो एन एच टू, तो एथिलीन डाइएमिन टेट्रा चार हो गए, हाँ या ना, एथिलीन डाइएमिन टेट्रा। अब एसीटेट, तो एसीटेट का मतलब क्या, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अभी दिखा देते हैं। एसीटेट का मतलब क्या होता है, जरा भी देखो, ध्यान से देखना, आराम से, कोई जल्दी नहीं है, आपको इसी फॉर्मूले में मैं सब बता दूंगी। आ जाओ बेटा, C H two C H two, ठीक है, ethylene diamine tetra acetic acid, tetra acetic acid क्या होता है, C H three C double bond O O minus, right right. बात समझ में आ गई, बात क्लियर हो गई। यानी देखो बेटा कितने हैं दाता परमाणु, कितने हैं, एक दो तीन चार पांच और छह। यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताओ, यस और नो फटाफट। बिल्कुल जी बिल्कुल, ये बात क्लियर हो गई, इसलिए षटदंतुक। अब देखो बेटा, यदि इसके अपन क्या कर दें, अगर अपन एक हटा दें तो पांच रह जाएंगे, दो हटाए दें चार रह जाएंगे, राइट। तो इसीलिए एथिलीन डाइएमिन ऐसा एग्जाम्पल है जो डाइदंतुक, यानी कि डाइदंतुक या द्विदंतुक, त्रिदंतुक, चतुर्दंतुक, पंच और षट, और इस प्रकार अपन देखें तो यहाँ पर यदि आपके पास में क्या है बेटा, अगर आपके पास में कोई मेटल हो, कोई मेटल हो तो आप उसे कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर लिखा एम, तो ये यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, और ये ऊपर से यूं और ये यहाँ से यूं, तो आपको क्या नजर आ रहा है बेटे, आपको एक गोल वलय नजर आ रही है, जिसे हम क्या कहते हैं, किलेट वलय कहते हैं, और जो सबसे ज्यादा स्थायी होती है, इसीलिए ये लिगेंड भी अधिक स्थायी प्रवृत्ति के होते हैं। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी, तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। आ गई बात समय, उभय दंतुक। अब ये तो आपने उतार लिया, ये जल्दी से उतार लो फटाफट, जल्दी से उतारो, जल्दी से फटाफट उतारो, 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 उतार लिए, ओके चलो ठीक है। फिर अब मैं इसको इरेज कर देती हूँ ताकि आपको अगला टॉपिक समझ में आ जाए। अब आ जाओ बेटे, अब अगला आता है उभय दंतुक लिगेंड। बेटा उभय दंतुक का मतलब क्या होता है? उभय दंतुक लिगेंड वो होते हैं ऐसे लिगेंड जिनके पास में क्या होते हैं, दो दाता परमाणु तो है, दो दाता परमाणु तो है, परंतु क्या होगा, दो दाता परमाणु के साथ साथ क्या है, दोनों ही क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, इलेक्ट्रॉन युग्म दान कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन एक समय में एक ही देगा, एक बार में एक ही देगा। दो दाता परमाणु है बेशक है, लेकिन एक समय में एक ही देगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल घर में क्या है कि सब लोग पैसे वाले हैं, दो भाई हैं, दोनों पैसे वाले हैं। अब किसी को दान करना है, यानी डोनेशन करना है कहीं पर, किसी भी स्कूल में या फिर कहीं पर भी किसी अनाथ आश्रम में डोनेट करना है, तो आश्रम वाले आते हैं, पूछते हैं कि इस साल आप कितना डोनेशन देंगे। तो अब दोनों भाइयों से अलग-अलग पूछा, लेकिन वो दोनों भाई तो एक साथ हैं, अच्छे हैं वो तो भाई, अपना घर में एक साथ पूछकर सलाह मशवरा करके आंसर करते हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है हम बात करेंगे इस बात पर। तो उन्होंने क्या किया, पूछा पूछा तो फिर क्या कहा कि भाई दोनों मिलकर के एक ही जना, अब जो बड़ा है वही डोनेशन दे देगा, घर में से ही जा रहा है पर एक बार में एक जना ही देगा। ऐसा नहीं है कि छोटे वाले ने अलग से दिया, बड़े वाले ने ऐसा, नो, एक बार में एक। इस प्रकार जो इस प्रकार के लोग इस तरह से डोनेशन देते हैं, वैसे ही दाता परमाणु भी क्या है, डोनेट ही तो कर रहा है, लेकिन एक समय में एक ही दान करता है। बात समझ में आ गई है तो फटाफट लिख दो यस मैम। उभयदंतुक का मीनिंग भी क्लियर हो गया होगा। तो जो साइनाइड है उसमें कार्बन भी इलेक्ट्रॉन दे सकता है, नाइट्रोजन भी, लेकिन एक समय में एक ही देगा। देखो कार्बन एक बार कार्बन दे रहा है, एक बार नाइट्रोजन, तो ये क्या है, उभयदंतुक लिगेंड। ऐसे बेटा NO2 भी हो सकता है, जिसमें एक बार N double bond O O ये दे रहा है, एक बार NO2 में N दे रहा है। तो इस प्रकार से ये, ये भी क्या है, एक उभयदंतुक लिगेंड की श्रेणी में आता है। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी लिख दो, जल्दी जल्दी जल्दी। चलो ओके आ जाइए। अब आता है किलेट लिगेंड। किलेट लिगेंड मैंने बता दिया वैसे तो, फिर भी आपके सामने स्क्रीन पर है ही ये। द्विदंतुक या बहुदंतुक लिगेंड जो होते हैं दाता परमाणु से जुड़कर पांच या छह सदस्य वलय बना लेते हैं, जिसे किलेट लिगेंड कहते हैं। बने यौगिक किलेट यौगिक कहलाते हैं, जैसे एथिलीन डाइएमीन, ऑक्सी क्या oxalic acid, ethylene diamine tetraacetic acid, glycol, right. अब उदाहरण आता है सी यू ई एन का होल ट्वाइस। तो ये रहा आपका कॉपर, ये क्या है आपका कॉपर, ओके कॉपर। अब कॉपर जो है इसके चा-, चारों तरफ एथिलीन डाइएमीन कॉपर के साथ, तो एथिलीन डाइएमीन का फॉर्मूला ये होता है C H two, C H two, N H two, N H two. बोलो हाँ या ना, होता है या ना, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ यस और नो, फटाफट फटाफट फटाफट। बेटा बातें नहीं करो यार, इधर देखो, आगे बात समझ में। तो अब देखो इसके कितने मोल हैं, दो, तो अपन लिखेंगे इसको ऐसे C H two, C H two, N H two N H two, right, ये दे दिया, ये दे दिया। ऐसे ही वापस N H two N H two C H two C H two, right, ये भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, आ गई। तो इस प्रकार बने हुए एक वलय बन रही है ना, ये रही एक वलय, ये रही एक वलय। तो इस प्रकार बने हुए जो यौगिक होते हैं उन्हें किलेट यौगिक और लिगेंड को किलेट लिगेंड कहा जाता है, जो चक्रीय यौगिकों का निर्माण करते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो फटाफट फटाफट लिखेंगे, चलते हैं आगे। अब ये कह रहा है समन्वय मंडल क्या होता है, जहां पर लिगेंड मौजूद होता है, ये जो कोष्टक के अंदर वाला जो भाग होता है उसे समन्वय मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं बेटे? समन्वय मंडल कहते हैं। केंद्रीय धातु परमाणु तथा उससे जुड़े हुए लिगेंड जो गुरु यानी बड़े कोष्टक में लिखते हैं उन सभी को समन्वय मंडल में शामिल किया गया है। समन्वय मंडल, इसके अंदर समन्वय मंडल में क्या है? एफ ई और सी एन है। इसके अंदर क्या है? क्रोमियम और एन एच थ्री। सही है? यस और नो बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी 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 फटाफट जल्दी बता दो यस और नो। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी, राइट बेटा? यस, तो जल्दी से लिख दो यस मैम, जल्दी लिखो फटाफट, बाद में बातें कर लेना। आपके जो मित्र आए हुए हैं यहाँ पर उनसे बाद में बातें कर लेना। अभी केवल और केवल क्या करो, अभी केवल पढ़ाई पे ध्यान दो भाई। चलें, आ जाओ, क्लियर, आ जाओ बेटे। अब चलते हैं आगे, समन्वय बहुफलक। बेटा समन्वय बहुफलक क्या होता है? समन्वय बहुफलक का मतलब होता है कि आपके पास जो समन्वय मंडल है उसके अंदर जैसे C U N H three का होल फोर है, ठीक है, या फिर C U N H three का होल सिक्स है, तो ये जो आपके पास लिगेंड है, ये लिगेंड किस तरह से विन्यासित है, किस प्रकार से विन्यासित है, ये जिस प्रकार विन्यासित होंगे उसी प्रकार से उसका फलक बन जाता है, राइट। तो इसने कहा है कि केंद्रीय धातु परमाणु जो होते हैं उनको, उनमें उपस्थित जो लिगेंड होते हैं वो जिस विन्यास में विन्यासित होते हैं वही उसका फलक कहलाता है। तो आप देखेंगे इसके एग्जाम्पल्स अपन बात कर लेते हैं। केंद्रीय धातु परमाणु से जुड़े हुए लिगेंड के स्थान की व्यवस्था को समन्वय बहुफलक कहते हैं, सही बात है। चतुष्फलकीय, समतल वर्गाकार और अष्टफलकीय, राइट, बात समझ में आई। समतलीय, चतुष्फलकीय इस तरह से विन्यासित हो गया, समतल वर्गाकार इस तरह से विन्यासित हो गया, और अष्टफलकीय सही है या नहीं? जल्दी बताओ, बात क्लियर हुई या नहीं? समझ आ गई? ये क्या है? चतुष्फलकीय, ये समतल वर्गाकार और ये अष्टफलक। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई? जल्दी से लिख दो यस मैम, फटाफट झटाझट जल्दी जल्दी जल्दी, ताकि हम आपको ये टॉपिक आगे क्लियर कर सकें। क्लियर बेटे? आ जाओ। वो कहते हैं उपसहसंयोजक संख्या क्या होता है? जो मैं बोल रही हूँ ना वो लिखी हुई परिभाषा से ज्यादा इजी है, इसलिए कोशिश करो कि आप उनको उतने ही अच्छे से समझ सको। ओके, तो इधर देखो सामने बोर्ड पर उपसहसंयोजन संख्या क्या होती है। कोई भी केंद्रीय परमाणु, कोई भी केंद्रीय परमाणु जितने लिगेंड से जुड़ता है, जितने लिगेंड से जुड़ता है वही उसकी समन्वय संख्या कहलाती है या उपसहसंयोजक संख्या कहलाती है। क्या कहलाती है? देखो, केंद्रीय धातु परमाणु से जुड़े हुए लिगेंडों की संख्या को उपसहसंयोजक संख्या कहते हैं। यदि केंद्रीय धातु परमाणु द्वितंतुक लिगेंड से जुड़े हैं तो उनकी संख्या को दो से गुणा करके उपसहसंयोजक संख्या ज्ञात कर सकते हैं। दो से गुणा करके, वो तो बाद की बात है, इतना जरूरी नहीं है। केवल यदि आपके पास समन्वय में अगर आपका द्विदंतुक है तब दो से गुणा करो, एक दंतुक तक जितने जुड़े हुए हैं उतनी समन्वय संख्या होगी। अब एथिलीन डाइएमीन है, ठीक है, कितने दान करता है जल्दी बताओ, कितने इलेक्ट्रॉन युग्म दान करता है एथिलीन डाइएमीन? दो ना, बिल्कुल दो। तो दो दान करता है और खुद भी संख्या में दो, तो एक्चुअल में कितने बंध बनाएगा? चार। हाँ या ना? बिल्कुल बनाएगा। कैसे? अभी दिखा देते हैं। जैसे एथिलीन डाइएमीन है और कॉपर धातु है, ठीक है, एक एथिलीन डाइएमीन कितने बंध बनाता है? कितने बंध बना रहा है? एक। ये एथिलीन डाइएमीन एक ही तो है, कितने बंध बना रहा है? दो। वापस दूसरा एथिलीन डाइएमीन और रखो, कितने बंध बना रहा है ये भी? दो। टोटल कितने हो गए? चार। यानी उपसहसंयोजक संख्या कितनी हो गई? चार। बोलो हाँ या ना, जल्दी बताओ, यस और नो। क्लियर? यस। आ जाओ आगे चलते हैं। अब संकुल जो यौगिक है उनके अंदर उपसहसंयोजक संख्या ज्ञात करो। AgCN, CN जो है एक दंतुक होता है इसलिए दो लिख दिया। NH3 भी एक दंतुक होता है, चार, चार जुड़े हुए चार लिख दिए। निकल भी, निकल के साथ में क्या है ये? कार्बोनिल कंपाउंड है, तो कार्बोनिल भी कितना होता है? एक ही इलेक्ट्रॉन युग्म दान करता है, तो चार जुड़े हुए तो चार हो गए।
दो गुणा एक, चार गुणा भी एक, चार गुणा भी एक, छह, अब आ जाओ। अब एन एच थ्री भी कितने? तीन गुणा एक प्लस तीन गुणा एक, टोटल कितने हो गए? तीन और तीन छह। सही है। क्लोरीन भी एक दंतुक होता है, मैंने अभी बताया था पीछे। एथिलीन डाइएमिन कितने होते हैं? दो। और कितने हैं आपके पास कंपाउंड कितने हैं? तीन, छह। अब आप सोच रहे होंगे इस क्लोरीन को क्यों नहीं लिया मैडम, क्यों नहीं लिया? क्योंकि ये किसके अंदर नहीं है, बड़े कोष्टक में नहीं है, बाहर होते हैं, वो संकुल नहीं होते, साधारण आयन होते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। ऑक्सैलिक एसिड भी छह, एथिलीन डाई एमिन छह, चार और दो छह बड़े कोष्टक के अंदर है, और ये क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, आ रही है या नहीं आ रही है बात समझ में? बात क्लियर हुई या नहीं जल्दी बता दो भाई, जल्दी जल्दी जल्दी। आप पढ़ने पे ही ध्यान दो, बातें समझ में आ रही है। ओके चलिए जी, अब चलते हैं होमोलेप्टिक संकुल। होमोलेप्टिक और दूसरा आता है हेट्रोलेप्टिक। हमेशा ध्यान रखना, होमो मतलब समान, घर में तो सब एक जैसे ही होते हैं, बाहर ज्यादा तब अलग अलग होते हैं ना। आप और अभी हम घर चले जाएं तो घर में तो अपन आराम से कैसे भी रह सकते हैं, सब एक जैसे ही रहते हैं। वहां थोड़ा ना होता है कि सूट वूट पहन के बढ़िया तैयार होके बैठ जाएंगे, नहीं, पॉसिबल नहीं है। तो होम मतलब घर, घर में सब क्या रहते हैं, एक समान, यानी कि जब किसी भी संकुल में लिगेंड क्या हो, लिगेंड समान हो, लिगेंड समान हो तो उसे अपन क्या कहते हैं, होमोलेप्टिक। और वहीं पर यदि क्या हो, लिगेंड क्या हो बेटा, लिगेंड भिन्न भिन्न हो तो क्या हो, तो क्या होता है, हेट्रोलेप्टिक। तो देखो ना, निकल के साथ में चारों को कार्बन कंपाउंड समान है, NH3 समान है, लेकिन यहाँ पर देखो NH3 भी है और Cl भी है, तो भिन्न भिन्न लिगेंड हो गए। तो समान लिगेंड होमो, भिन्न भिन्न लिगेंड हेट्रोलेप्टिक संकुल कहलाते हैं। बात समझ में आई हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से दो नंबर का क्वेश्चन आता ही है, पक्का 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 हंड्रेड एंड वन परसेंट आएगा, इसलिए कोशिश करो कि ज्यादा से ज्यादा पढ़ सको। ओके चलिए जी आगे चलते हैं। अब आता है उपसहसंयोजक यौगिकों का नामकरण। नामकरण कैसे किया जाता है, जरा ध्यान दें।
जब उपसहसंयोजकों का नामकरण किया जाता है ना बेटे, तो हमेशा आपको पता होना चाहिए कि आपके पास कौन-कौन से यौगिक हैं। ठीक है, आपके पास संकुल है, आयन है, आयन है, संकुल है और केवल संकुल है। ठीक है, इसे अपन बोलते हैं धनात्मक संकुल, धनात्मक संकुल। ठीक है, क्योंकि बड़े कोष्टक में, और इसे बोलते हैं साधारण, साधारण आयन। ठीक, यहाँ पर बोलते हैं साधारण ऋणायन, साधारण धनायन और संकुल ऋणायन, संकुल ऋणायन। और ये है क्या? उदासीन, उदासीन संकुल। ओके, बात समझ में आ गई होगी, सभी बच्चों को क्लियर हो गया होगा, राइट। अब इनका नामकरण आपको कैसे करना है, तो पहले इसको उतारो ताकि बात समझ में आ जाए। फटाफट उतार लो, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी। ओके, जल्दी उतारो, जल्दी उतार लिया। अब आ जाओ, ये नाम लिखने के नियम है। पहला है कि लिखते समय धनायन को पहले, ऋणायन को बाद में लिखते हैं। ठीक है, नाम के लिखते समय धनायन तथा ऋणायन आयन की संख्या का उल्लेख नहीं करते हैं। ठीक है, संकुल यौगिक का नाम लिखते समय लिगेंड को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में लिखा जाता है और उसके बाद केंद्रीय धातु परमाणु को लिखा जाता है, उसके बाद धातु की ऑक्सीकरण अवस्था और रोमन संख्या में उसके अंदर कोष्टक में उसे व्यक्त किया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले पता हो कि लिगेंड कौन-कौन से होते हैं। आपके सामने बहुत सारे लिगेंड है, ये मैंने सारणी इसीलिए लाई हूँ ताकि आप बच्चों को पता रहे किसको क्या कहते हैं। जैसे एनओ को एज नाम तो क्या होता है, नाइट्रोसो, एज ए लिगेंड के रूप में नाम क्या होता है इसका, नाइट्रोसो, और आवेश क्या होता है, जीरो। जैसे सीओ है कार्बोनाइल, एच टू ओ है एक्वा, एन एच थ्री है एमीन। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। फटाफट उतारो इसको, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, ताकि आप इसको अपने खुद के फेर नोट्स में उतार सकें। ओके, जल्दी उतारो, जल्दी जल्दी जल्दी। उतार लिया, चलो आ जाओ। अब आता है अगला एनसी आइसोसाइनाइड, ये भी लिगेंड ही है, जिन पर क्या क्या आवेश है वो सब लिखे गए। फटाफट उतार दो जल्दी से जल्दी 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 बेटा जल्दी। उतार दिया, ओके डन। आ जाओ आप देखो, वे लिगेंड जिनकी संख्या दो, तीन, चार, पाँच, छह होती है, उनके नाम से पूर्व डाई, ट्राई और टेट्रा। ये कहना चाहता है कि अगर समान लिगेंड हो, जैसे ब्रोमीन है, अभी मैं नामकरण करके दिखाऊँगी तब समझ में आया, पर लिखा हुआ है तो समझना पड़ता है। तो डाई ट्राई लिख देते हैं। जिन लिगेंडों के नाम में डाई, ट्राई और टेट्रा शब्द आते हैं, उनके लिगेंडों की संख्या दो, तीन और चार है, तो उसके बाद उनके नाम से पूर्व क्रमशः बिस, ट्रिस और टेट्रा किस लिखा जाता है। केवल ऋणावेशित संकुल आयन में धातु के अंत में एट लगता है और किसी के नहीं। आपके सामने एक एग्जाम्पल दिया गया है के थ्री एफ ई सी एन का होल सिक्स, इसका नामकरण करना है, है ना। तो इसका नामकरण, ये सूत्र जो है लिखना मैं बाद में बताऊँगी, पहले नाम लिखना बताती हूँ, ठीक है। के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, ठीक है बेटा। अब नामकरण कैसे करते हैं, सामने बोर्ड पर सभी बच्चे ध्यान देंगे। सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले इस केंद्रीय धातु परमाणु का ऑक्सीकरण अंक निकालना है। इलेवेंथ में सीख कर आए हो ना, ऑक्सीकरण अंक कैसे निकालते हैं। अगर नहीं आता है तो मैं बता देती हूँ। सबसे पहले क्या निकालो, ऑक्सीकरण अंक कैसे निकालोगे। पोटेशियम पर कितना चार्ज होता है, प्लस एक, चार लगा दिया, प्लस Fe का ऑक्सीकरण अंक निकालना है, एक्स मान लो, एक ही है तो कोई दिक्कत नहीं है, प्लस कितने, छह। क्या चार्ज होता है सीएन पर, माइनस वन। अब आप सोच रहे होंगे मैडम हमें कैसे पता चलेगा कि इसके ऊपर माइनस वन होता है नहीं होता है, हमें तो नहीं पता ना। पता होगा, इसके लिए आपको याद करना होगा कि किसके ऊपर कितना चार्ज है। अगर आप जो सारणी मैंने आपको बताई, अगर आप उसे दो तीन बार पढ़ लेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा। ओके, तो अब निकालो बेटा, चार प्लस एक्स माइनस छः, एक्स बराबर छः माइनस चार बराबर एक्स प्लस दो, यानी कि जो एफ ई है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, प्लस टू, यानी इसे आप रोमन संख्या में इस प्रकार लिखेंगे। ओके डन। अब आ जाओ नाम, आपके पास क्या है, संकुल ऋणायन है। क्या है बेटा, के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, संकुल ऋणायन।
क्या है संकुल ऋणायन है, ठीक बात है, बात समझ में आ गई। और ये क्या है आपके पास? सरल धनायन, ठीक है। अब सरल धनायन का जब भी आप नाम लिखेंगे तो उसमें उसकी संख्या मत लिखना, कभी नहीं लिखना, ओके, बात समझ आई। तो सरल धनायन को लिखोगे तो क्या लिखोगे? केवल पोटेशियम, पोटेशियम लिख दिया, पोटेशियम, ठीक है। अब आओ संकुल में। संकुल में जब लिखते हैं तो सबसे पहले नाम किसका आता है? लिगेंड। लिगेंड सीएन, सीएन को लिखते हैं साइनो। क्या लिखते हैं? साइनो। लेकिन साइनो से पहले क्या लिखना पड़ेगा? लिगेंड की संख्या कितनी है? छह। छह को क्या लिखते हैं? हेक्सा, हेक्सा साइनो। अब ऋणायन संकुल में केंद्रीय धातु परमाणु है तो नाम होगा फेरस, और नाम के पीछे लगाओ एट, तो क्या बन गया? फेरेट। क्या बन गया बेटे? फेरेट। बात समझ में आई? यस और नो। तो नाम क्या हुआ? पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट। ऑक्सीडेशन स्टेट कितना? सेकेंड। बात समझ में आ गई होगी, बात भी हो गई होगी। नाम लिखना आया? जल्दी बताओ किस किस को आया, जल्दी बता दो। यस मैम, आ गया बेटे। क्या करना होता है? हमेशा संकुल और ऋणायन धनायन को पहचानना होता है। सरल धनायन है तो नाम सीधा का सीधा है वैसे का वैसा ही, संख्या कभी नहीं लिखते हैं। और जब आप बात करते हैं किनकी, संकुल की और संकुल ऋणायन है, तो संकुल में हमेशा लिगेंड का नाम संख्या के साथ और धातु के नाम के पीछे एट लगा दिया जाता है, और फिर धातु के नाम के आगे क्या लिख दिया जाता है? उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट लिख दी जाती है। बात समझ में आ गई है तो फटाफट लिख दो यस मैम। ओके डन। चलो जी आगे। ओके जी ओके, फटाफट उतारो जल्दी से देखे ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। चलें आगे, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके जी, आइए जी आइए, अब चलते हैं आगे। अब अपना है सूत्र, संकुल यौगिक का सूत्र लिखना, यानी अब आपको थ्योरी में दिया है, वहां सूत्र था, नाम लिखा, अब नाम है सूत्र लिखना है। सिमिलर वही बातें हैं, कुछ ज्यादा नहीं है। अब देखो क्या कह रहा है, ये कह रहा है संकुल यौगिकों का सूत्र लिखते समय निम्न पदों को काम में लेना होता है। सबसे पहले धनायन ऋणायन, वहीं पर जैसे पहचाना था सेम यहाँ पर भी।
सरल धनायन ऋणायन का सूत्र आवेश सहित लिखते हैं, बड़े कोष्टक के अंदर लिखते हैं, धातु सबसे पहले तथा बाद में लिगेंड लिखा जाता है और ऑक्सीकरण अवस्था तथा लिगेंड पर आवेश की सहायता से संकुल आयन पर आवेश ज्ञात कर लिए जाते हैं। सरल आयन व संकुल आयन की सहायता से संकुल यौगिकों का सूत्र लिख देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे आपने धनायन ऋणायन पहचाना वैसे ही लिखना है। फिर धातु और लिगेंड को पहचानना है, पहले धातु लिखी जाएगी, फिर लिगेंड, लिगेंड के साथ उसकी संख्या को व्यक्त किया जाएगा। क्लियर? और लास्ट में धातु की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है उसको भी लिख दिया जाता है। आइए एक बार एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे अपने पास क्या है, पोटेशियम हेक्सासाइनो, इसका फेरेट सेकंड। अब आपको इसका नाम लिखना है, तो सबसे पहले क्या लिखोगे, पोटेशियम हेक्सासाइनो, ठीक है, तो फेरेट, तो ये तो हो गया आपका कोष्टक में, और ये बाहर हो गया, तो पोटेशियम बाहर लिख दो, लिख दिया। केवल आपको ऐसे लिखना है बस, पोटेशियम तो पोटेशियम, फिर हेक्सासाइनो मतलब हेक्सासाइनो, और फेरेट यानी Fe, ठीक है। अब आपके पास पोटेशियम की संख्या कितनी है अगर ये ज्ञात करना है तो अपने को क्या मान लेना है, अपने को यहाँ देखना है कि फेरेट कितना है, प्लस दो में है, राइट, प्लस दो में है, प्लस अपने पास साइनाइड माइनस वन होता है, कितना है, छह, ठीक है। पोटेशियम पर चार्ज कितना होता है ये अपन सब जानते हैं, कितना, एक होता है। तो अपन सब क्या लिखते हैं, अपने पास क्या आ गया, यहाँ पर प्लस दो और यहाँ पर माइनस का छह, कितना बचा, माइनस का चार। अब ध्यान दो बेटा, ये धनायन है, ये ऋणायन, यहाँ माइनस चार, हाँ या ना, और यहाँ पर प्लस एक, तो ये यहाँ पर, ये यहाँ पर, फॉर्मूला क्या बना, के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स। यस और नो बताओ जल्दी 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 बताओ जल्दी, बात समझ आई या नहीं, राइट। बहुत इजी है, बहुत इजी है, नामकरण बहुत इजी है। अगर आप अच्छे से यदि आप समझना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, केवल धातु पहचाननी है, धनायन और ऋणायन पहचानना है, उसके बाद आप डायरेक्ट किसी का भी नाम लिख सकते हैं। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम। ओके, अगला है हेक्साएमिन क्रोमियम क्लोराइड, ये आप खुद लिखो, आप खुद बताओ। चलो ये मैं छुपा देती हूँ, ये आपको नहीं देखना है, आपको खुद से इसका फॉर्मूला लिखना है ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। ओके, जल्दी से फटाफट इसको करना, खुद से लिखना ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए, अच्छे से समझ में आए। समावयवता, ओके, समावयवता क्या होती है जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे। समावयवता वैसे तो इलेवेंथ क्लास में भी आप पढ़कर आए हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है। समावयवता का मतलब वही होता है जो सब जगह बताया जाता है, वही मतलब है यहाँ पर भी।
समावयवता का मतलब क्या होता है? समावयवता का मतलब होता है कोई भी मॉलिक्यूल है, कोई भी मॉलिक्यूल है, है ना, या यूं कह दूं कि कोई अणु है या कोई यौगिक है, ठीक है। इन यौगिकों का बेटा क्या, इन यौगिकों का जो सूत्र होता है, जो अणुसूत्र होता है, वो सूत्र जो होता है वो कभी बदलता नहीं है, बदलता नहीं है। ओके, वो कभी नहीं बदलता, लेकिन इनकी जो है स्थिति है, इनकी संरचना है, वो सब बदल जाती है। ओके, जब ये बदलाव होता है तो कहा जाता है कि जब दो या दो से अधिक यौगिक जिनके क्या अणुसूत्र कभी नहीं बदलते, लेकिन उनकी संरचनाएं और उनकी स्थितियां बदल जाती हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें परस्पर समावयवी कहते हैं। तो इस गुण को समावयवता कहते हैं। राइट, बात समझ में आ गई तो फटाफट जल्दी से लिख दीजिए यस मैम। और सभी बच्चे जो अब तक जुड़ चुके हैं, सभी बच्चे वीडियो को लाइक करेंगे। और एक प्रॉमिस, क्या आप क्लास में लास्ट तक जुड़े रहेंगे। कोई भी बच्चा इधर उधर की बातें नहीं करो बेटा, जितना पढ़ाया जा रहा है उस पर फोकस करो। मैं कह रही हूँ अगर आपका साथ बना रहा तो मैं कह रही हूँ आपको हम आपकी मेरिट जरूर आएगी, इस साल ही आएगी, इन महीनों में ही पढ़ने से ही आएगी, लेकिन उसके लिए आपको मेहनत मेरे साथ करनी होगी और ध्यान केवल पढ़ाई पर होगा। ओके, चलते हैं आगे। तो समावयवता की परिभाषा पे नजर डालो। वे यौगिक जिनके अणुसूत्र तो समान होते हैं परंतु उनमें उपस्थित समूह की व्यवस्था भिन्न भिन्न होती है, उनके गुण भी भिन्न भिन्न होते हैं, वे एक दूसरे के समावयवी कहलाते हैं। इन गुणों को समावयवता कहते हैं। राइट, अब आता है समावयवता का वर्गीकरण, यानी समावयवता को किस किस प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। चलें आइए जी, समावयवता का वर्गीकरण किया गया है बेसिकली टू टाइप से, संरचना समावयवता और त्रिविमीय समावयवता। मैम ये क्या होती हैं? बिल्कुल क्वेश्चन सबके मन में आता है, है ना। संरचनात्मक समावयवता का मतलब होता है बेटा कि अणुसूत्र ना बदलकर, अणुसूत्र ना बदलकर, अणुसूत्र बदलता नहीं है, ओके, लेकिन वहां पर क्या बदल जाता है, वहां पर मॉलिक्यूल में उपस्थित जो परमाणु होते हैं उन परमाणुओं की स्थितियां बदल जाती है और वो स्थितियां बदलने की वजह से संरचनात्मक समावयवता को चार भागों में बांटा गया है। वो कौन-कौन सी है वो भी बात करेंगे। साथ ही त्रिविमीय का मतलब होता है कि जिनके सूत्र तो बिल्कुल बेसिकली बदलने हैं ही नहीं, उसके साथ ही उनकी जो स्ट्रक्चर होती है उस स्ट्रक्चर में भी परिवर्तन होते हैं। तो जब संरचनाओं में परिवर्तन हो जाते हैं तो वो परिवर्तन थ्री डी सिस्टम के अकॉर्डिंग होता है, वो अपन देखेंगे यहाँ पर, वो आपको यहाँ पर डिस्कस करना है, वो आपको यहाँ पर जानना है। ओके, चलूं आगे, आ जाइए, चलते हैं आगे। तो अब आता है पहला, संरचनात्मक समावयवता कितने प्रकार की होती है? तो बताए चार प्रकार की। आयनन समावयवता और बंधी समावयवता, समावयवता, और आता है अगला उपसहसंयोजक समावयवता, और आता है विलायक और हाइड्रेट। इन सब की मैं एक छोटी सी ट्रिक आपको बता रही हूँ। आयनन, बंदी, उपसहसंयोजक और विलायक या हाइड्रेट, क्या मतलब होता है? आयनन का मतलब होता है कि जब मॉलिक्यूल में क्या होते हैं, आयन बदल जाते हैं, यानी कि धनायन और ऋणायन परस्पर इंटरचेंज हो जाते हैं। बंधन का मतलब होता है, आपको मैंने लिगेंड बताए हैं ना, वो लिगेंड जो है उनके जो जुड़ने का क्रम है, जो जुड़ने का क्रम है वो बदल जाता है। ओके, वहीं पर उपसहसंयोजक समावयवता में कहते हैं कि उपसहसंयोजक जो लिगेंड, जो लिगेंड जुड़े हुए थे वो लिगेंड परस्पर बदल जाते हैं। क्लोरीन की जगह अमोनिया आ जाता है, अमोनिया की जगह क्लोरीन, तो उपसहसंयोजक समावयवता हो जाती है। हाइड्रेट यानी जल के अणु जो होते हैं H2O के द्वारा किसका, लिगेंड का परिवर्तन हो जाता है, बदलाव हो जाता है, तो वहां पर कौन सी समावयवता आ जाती है, हाइड्रेट समावयवता आ जाती है। क्लियर? ये एक शॉर्ट ट्रिक है जिसे आपको पता होना चाहिए। तो चले आ जाइए एग्जाम्पल के साथ एक एक समावयवता को कर लेते हैं। पहली है बेटा आयनन समावयवता। आयनन समावयवता क्या होती है, एक नजर परिभाषा पर। वे संकुल यौगिक जिनके अणुसूत्र समान होते हैं लेकिन जलीय विलयन में अलग अलग आयन देते हैं। अभी मैंने बताया ना, धनायन और ऋणायन में बदल जाते हैं, टूट जाते हैं, आयनन समावयवता कहलाते हैं। तो आयनन समावयवता का उदाहरण क्या है भाई, ये रहा। देखो बेटा, CONH3 का whole five C L S O four. अब यहाँ पर देखो, ये जो SO4 है और यहाँ पर जो Cl है, ये जब टूटता है संकुल, जब संकुल टूटेगा तो यहाँ पर ये मॉलिक्यूल जो है वो आयनित हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर क्या आ जाएगा और SO4 क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। यहाँ देखो जरा ध्यान से, CONH3 का होल फोर, अच्छा होल फाइव Cl और यहाँ पर आ गया SO4 minus two. अगर ये आपको मैंने बताया था जब मैंने नामकरण करवाए थे कि संकुल जब पहले है तो वो धनायन है और वहीं पर संकुल यदि क्या है, संकुल के बाद में सरल आयन है तो वो सरल क्या होगा, ऋणायन होगा।
बात समझ में आ गई? बिल्कुल। तो यहाँ पर माइनस टू है तो इसके ऊपर पूरे पे क्या होगा? प्लस टू। क्लियर? यस और नो? बात समझ में आ गई। वहीं पर यहाँ पर भी आप देख सकते हैं Cl नेगेटिव हो जाएगा और यहाँ पर positive charge. Okay done, very good. चलते हैं आगे। अब देखो ये क्या कह रहा है। अब ये कह रहा है आपको अगर आयनन समावयवता की ही बात करनी है तो वो कह रहा है कि प्रथम यौगिक के जलीय विलयन में BaCl2 का जलीय विलयन मिलाने पर क्या होगा। जरा ध्यान देंगे, आयनन समावयवता को आप कैसे समझ सकते हैं। इसका एक एग्जाम्पल दिया गया है कि अगर आप इसके अंदर ये मॉलिक्यूल है और इसके अंदर आप क्या कर रहे हैं, इसके अंदर आप क्या डाल रहे हैं, BaCl2 डाल रहे हैं, ठीक है। अगर आपके पास में मॉलिक्यूल है, जरा ध्यान देंगे, आपके पास मॉलिक्यूल है CO NH3 का होल फाइव Cl और ये है SO4, ठीक है। एक मॉलिक्यूल है आपके पास वही है, लेकिन CO NH3 का होल फाइव SO4 और ये कोष्टक बंद और Cl बाहर। तो हमेशा ध्यान रखो कि बाहर जो भी सरल आयन होगा हमेशा कौन BaCl2 जो है वो रिएक्शन करेगा बाहर वाले आयन के साथ। तो जैसे ही रिएक्शन करेगा तो आप देखते हैं कि BaCl2 के साथ जब वो रिएक्शन करता है तो क्या बन जाता है, जरा ध्यान देंगे। तो BaCl2 के साथ रिएक्शन करेगा तो बाहर ये होगा तो यहाँ पे SO4 जुड़ जाएगा और यहाँ पर Cl आ जाएगा। तो मॉलिक्यूल क्या बन जाएगा बेटा, मॉलिक्यूल बन जाएगा आपके पास BaSO4, बेरियम सल्फेट, जिसका क्या बन जाता है, श्वेत अवक्षेप बन जाता है। क्या बन जाता है, श्वेत अवक्षेप बन जाता है। यानी कि इस सॉल्यूशन में आपको व्हाइट व्हाइट पीपीटी दिखाई देगी, अवक्षेप दिखाई देगा, बट इसमें नहीं देगा क्योंकि बाहर Cl है तो Cl के साथ Cl जुड़कर भी क्या करेगा। तो कहा गया कि आयनन समावयवता के दौरान ही बता सकते हैं कि जब आयन आपस में टूट रहा है तभी वो क्या कर रहा है, दूसरे के साथ रिएक्शन कर रहा है, क्योंकि संकुल कभी टूटता नहीं है। ओके डन, बात समझ आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। चलें आगे आ जाओ। दूसरा कह रहा है कि यदि इसी के साथ में अगर आप AgNO3 का डालें तो दूसरे वाले मॉलिक्यूल में क्या हो जाएगा, AgCl बन जाता है। यानी अब यहाँ पर आप जहाँ पर बेरियम सल्फेट, बे-, बेरियम क्लोराइड डाल रहे हैं वहीं पर अब यहाँ पर आप क्या डाल दो, यहाँ पर आप डाल दो AgNO3, तो क्या बन जाएगा बेटा, अपने पास बन जाएगा AgCl।
राइट। अब ये AgCl जो है, यहाँ पर AgCl बनने के कारण क्या होगा, AgCl बनने के कारण यहाँ पर AgCl का श्वेत अवक्षेप प्राप्त हो जाता है। ओके डन, बात क्लियर हो गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी से लिख दो, जल्दी से, फटाफट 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 जल्दी लिखो राजा, बात क्लियर हो गई तो फटाफट फटाफट फटाफट। ओके क्लियर, आ जाइए आगे चलते हैं। अब आ जाओ, दूसरी समावयवता कौन सी है बेटा, बंधनी समावयवता, यानी कि जो लिगेंड होते हैं, जो लिगेंड होते हैं वो लिगेंड जो होते हैं, इनकी जो जुड़ने की स्थिति है, जुड़ने की स्थिति जो है वो बदल जाती है, बदल जाती है। ओके, तो सबसे पहले दिया गया है वे यौगिक जिनके अणुसूत्र समान लेकिन उभयदंती लिगेंडों के दाता परमाणु भिन्न भिन्न हो जाते हैं, बंधनी समावयवता कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपके पास क्या है, NO2 है, राइट, दोनों तरफ दिया गया है NO2। अब NO2 को अपन N डबल बॉन्ड O इस तरह भी लिख सकते हैं, एक यहाँ पर N डबल बॉन्ड O भी लिख सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर नाइट्रोजन दाता परमाणु का काम कर रहा है और यहाँ पर ऑक्सीजन दाता परमाणु का कार्य कर रहा है। तो इस प्रकार लिगेंड जो है उसके जुड़ने की स्थिति में यदि परिवर्तन आ जाता है, यदि परिवर्तन आ जाता है तो उसे अपन क्या कह देते हैं, उसे अपन कह देते हैं क्या, उसे अपन बंधनी समावयवता कह देते हैं। बात क्लियर? ओके जी ओके, फटाफट लिखेंगे, जल्दी से उतारेंगे और लिखेंगे यस मैम। ओके चलूं आगे, आ जाओ जी। उपसहसंयोजन समावयवता, उपसहसंयोजन समावयवता किसे कहते हैं, जिनका धनायन व ऋणायन दोनों ही संकुल आयन हो और इन संकुल आयनों में लिगेंड आदान प्रदान। अभी मैंने बताया ना कि लिगेंड जो है क्लोरीन की जगह ब्रोमीन, ब्रोमीन की जगह क्लोरीन आ जाता है, NH3 की जगह Cl, Cl की जगह NH3 आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है, यहाँ पर आपने देखा कि इसको यदि आपने यहाँ पर इसकी समावयवता को यदि आप चेक करेंगे तो वो क्या बन जाएगी, CO यहाँ पर आ जाएगा क्या, यहाँ पर आ जाएगा CN का होल सिक्स और यहाँ पर आ जाएगा CrNH3 का होल सिक्स। ये परस्पर कैसे समावयवता प्रदर्शित कर रहे हैं, ये परस्पर कौन सी समावयवता प्रदर्शित कर रहे हैं बेटा, ये कर रहे हैं आपकी क्या, उपसहसंयोजक समावयवता, राइट। बात समझ आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। कोई भी दिक्कत हो तो वो बात कर सकता है, जल्दी बताओ जल्दी।
ओके जी, ओके, चलते हैं आगे। विलायक योजन समावयवता या हाइड्रेट, यानी H2O के मॉलिक्यूल लिगेंड की जगह आ जाते हैं तो उसे हाइड्रेट समावयवता कहते हैं। परिभाषा पर नजर डालेंगे, वे संकुल यौगिक जिनके अणुसूत्र तो समान होते हैं, लेकिन एक समावयवी में जल के अणु लिगेंड के रूप में तो दूसरे समावयवी में कुछ जल के अणु क्रिस्टलिन जल के रूप में उपस्थित होते हैं। जैसे आपके अगर अपन बात करें इसके अंदर रिएक्शन की, तो अपन देखते हैं कि अपने पास क्या है, अपने पास सी यू एन एच थ्री का whole six dot six H two O, तो आपकी ये समानता क्या होगी, C U N H three का whole five dot H two O, और अपने पास क्या आ गया, यहाँ पर आ गया dot five H two O, यहाँ पर एक एन एच थ्री की जगह कौन आ गया, एच टू ओ आ गया, राइट। तो इस प्रकार की समावयवता क्या कहलाती है, इस प्रकार की समावयवता आपकी क्या, हाइड्रेट समावयवता कहलाती है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। अब चलते हैं आगे। अगली समावयवता जो अपनी थी वो थी त्रिविमीय समावयवता, जिसके अंदर दो समावयवता आती हैं, ज्यामिति और घूर्णन या प्रकाशिकीय समावयवता। त्रिविमीय समावयवता में ज्यामिति समावयवता क्या होती है और प्रकाशिक समावयवता, जरा ध्यान देंगे। चलते हैं, त्रिविमीय समावयवता किसे कहते हैं, यौगिक में परमाणु अथवा समूहों की आकाशीय यानी थ्री जो व्यवस्था होती है वो बदल जाती है और त्रिविमीय समावयवी कहलाते हैं। आकाशीय व्यवस्था यानी थ्री डी समावयवता जो होती है उनमें परिवर्तन आ जाता है। ये दो प्रकार की होती है, पहली कौन सी है, ज्यामिति समावयवता। अब जरा ध्यान देंगे, ज्यामिति समावयवता किसे कहते हैं, जब कोई भी आ, अपने पास संकुल यौगिक है, जैसे अपन जानते हैं कि अपने पास कोई भी जैसे C U N H three का होल फोर है, ठीक है। अगर इसमें अगर आप बात करें तो अगर आपकी समन्वय संख्या या फिर यूं कहूं उपसहसंयोजक संख्या चार है, यानी किसी केंद्रीय धातु परमाणु से चार लिगेंड जुड़े हुए हैं, तो उसकी जो संरचना होती है वो दो प्रकार की हो सकती है। एक तो हो सकती है चतुष्फलकीय और एक हो सकती है वर्ग समतलीय, ठीक है। तो इनमें क्या फर्क आया, तो कहा कि चतुष्फलकीय जो होती है वो कभी भी ज्यामिति समावयवता प्रदर्शित नहीं करते हैं, केवल वर्ग समतलीय ही करते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी आकृति निश्चित होती है और इनका बंध कोण जो है, बॉन्ड एंगल जो है, वो कभी बदलता नहीं है। चतुष्फलकीय बॉन्ड एंगल कितना होता है? 109 डिग्री 28 डैश, ये कभी बदलता नहीं है। ओके, बात समझ में आ गई होगी। तो चतुष्फलकीय होते हैं वो कभी भी ज्यामितीय समावयवता प्रदर्शित नहीं करते। क्वेश्चन आता है क्यों नहीं करते? क्योंकि इनकी स्थिति जो, इनकी आकृति जो है वो निश्चित होती है और बंद कोण कभी बदलते नहीं है, जबकि वर्ग समतलीय में बंद कोण बदल जाते हैं, इसलिए ज्यामितीय समावयवता प्रदर्शित करती है। क्लियर? बात समझ आई? जल्दी बोलो यस मैम, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। तो चलें आ जाइए, चलते हैं परिभाषा की ओर। उपसहसंयोजक संख्या चार वाले संकुल यौगिक जिनकी ज्यामिति वर्ग समतलीय होती है, उनकी ज्यामिति, उन्हें ज्यामिति समावयवता प्रदर्शित करते हैं। जैसे आपके सामने ये दो एग्जाम्पल्स रखे गए हैं, देखे गए हैं ना। अब इनको अपन स्ट्रक्चर में कैसे देख सकते हैं? ये रहा हम ए टू बी टू, हम A three B three, right. हम ए टू बी टू दिखाई दे रहा है? जल्दी बताओ, हाँ या ना। तो यहाँ पर हम ए टू बी टू यानी कि यहाँ पर आपके पास लिगेंड जो है वो दो दो हैं, यानी एन एच थ्री का भी होल ट्वाइस है और सी एल टू का भी। तो इस तरह से वर्ग समतली हो गई। अब जब दोनों एन एच थ्री सेम साइड तो सिस, और दोनों एन एच थ्री विपरीत साइड तो क्या बोलते हैं? ट्रांस। सिस और ट्रांस का मीनिंग समझ में आया, हाँ या ना? अब अपने पास यदि दो एक जैसे हों और दो अलग अलग हों तो उनमें ज्यामितीय समावयवता का क्या मतलब होगा कि दोनों जो समान है वो समान दिशा में हो, समान डायरेक्शन में हो तो सिस, और ये दोनों विपरीत डायरेक्शन में हो तो ट्रांस कह दिया जाता है। यानी कि कम से कम दो, कम से कम दो जो है वो लिगेंड समान होने चाहिए, तभी ज्यामितीय समावयवता प्रदर्शित होगी और वो सिस और ट्रांस प्रदर्शित करेगी। अगर दो समान नहीं है तो वहां पर सिस और ट्रांस होना पॉसिबल भी नहीं है। ओके बेटा, तो जल्दी से फटाफट इस बात को आपको क्लियर हो गया होगा, बात आपको समझ में आ गई होगी। ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है ज्यामिति समावयवता, ज्यामिति समावयवता। ओके चले आगे आ जाइए जल्दी से, ठीक है। चलो जी आगे, अगली आती है प्रकाशिक समावयवता या ध्रुवण समावयवता। प्रकाशिक समावयवता का मतलब क्या होता है?
ऐसे यौगिक जिनके अणुसूत्र नहीं बदलते हैं, बिल्कुल नहीं बदलते हैं, लेकिन अगर उस मॉलिक्यूल में आप बीच में मिरर लगा दें तो क्या वो मॉलिक्यूल बदलता हुआ नजर आता है? क्या उनके एटम्स मूव करते हुए नजर आते हैं? यस, ऑफ कोर्स नजर आते हैं। अगर अपन अपने आप को भी मिरर में देखते हैं तो अपने को भी कुछ चीजें ऐसी होती हैं, ऐसे लगता है कि इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई है। जैसे अगर आप अपने अपने नोज को ही देखें और नोज पिन जहाँ पहनी उसको देखें तो आपको वो इस डायरेक्शन में नजर आती है, लेफ्ट राइट हो जाता है और राइट लेफ्ट हो जाता है, राइट। बात समझ में आई? तो इस तरह से मिरर इमेज भी अपन देख सकते हैं। तो पहले परिभाषा देख लेते हैं। वे यौगिक जो समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को किसी विशेष दिशा में घुमा देते हैं, यानी कि अगर आप किसी भी प्रकाशिक समावयवी व्यवता प्रदर्शित कर रहे हैं कोई मॉलिक्यूल में, तो आप देखेंगे कि वो मॉलिक्यूल जो है वो क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज क्या कर जाता है, घूम जाता है, वो चेंज हो जाता है। तो उसे अपन क्या कहते हैं, प्रकाशिक समावयवी, तथा उस गुण को प्रकाशिक समावयवता कहते हैं। तो समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को यदि दक्षिणावर्त घूमते हैं तो डी और प्लस से व्यक्त करते हैं, यदि वहीं पर वो वामाव्रत घूमता है तो उसे अपन क्या कह देते हैं, एल या माइनस, एल या माइनस से व्यक्त कर देते हैं। अब इसकी एक एग्जाम्पल है जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको नजर आ रहा होगा। जैसे मिरर लगाया हुआ है, दिख रहा है, और एथिलीन डाइएमीन को आपने देखा है, तो आप देख रहे हैं कि ये चीजें जो है आपको इसमें जो है वो ये पीछे नजर आ रही है, वहीं पर यदि मिरर में देखो तो ये आगे नजर आ रही है, हाँ या ना? तो मिरर इमेज बन गई ना, देखो दिखाई दे रहा है ना, और जो पीछे नजर आ रहे हैं वो आगे नजर आ रहे हैं, क्लियर? और जो आगे हैं वो पीछे नजर आ रहे हैं। आप चाहें तो मिरर लगा के भी देख सकते हैं, आपको क्लियरली ये बात समझ में आ जाएगी। तो प्रकाशिक समावयवता क्लियर हो गई सभी बच्चों की। थोड़ा सा एक एग्जांपल और देख लेते हैं। आइए देखो, C R N H three का whole twice C L two ethylene diamine, इस मॉलिक्यूल को आपने देख लिया, बना दिया, बिल्कुल बना दिया। अब इसके अंदर अपन देख रहे हैं कि अपने पास ये जो पीछे है, ये पीछे नजर आ रहा है, ये यहाँ पर क्या आ रहा है, आगे की तरफ नजर आ रहा है। आ रहा है कि नहीं? जल्दी बताओ, यस और नो, हाँ या ना? बिल्कुल, यहाँ पर भी मिरर इमेज में सिमिलरली दिखाई दे रहा है। मिरर लगाने से क्या हो जाता है, मिरर लगाने से मॉलिक्यूल जो है वो देखो यहाँ पर ये पीछे है ना, इस मॉलिक्यूल में पीछे, तो इसमें क्या है, आगे है। ये पीछे है एन एच थ्री और यहाँ पर क्या है, आगे।
क्लियर बेटा? बात समझ आ गई तो फटाफट लिखेंगे यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। बात क्लियर है ना? बिल्कुल। देखो ये सब चीजें ऐसी हैं जिन्हें आप जितना प्रैक्टिस करेंगे वो उतना ही निखर कर आएगी, लेकिन प्रैक्टिस जरूरी है। हम प्रैक्टिस करते ही नहीं है ना, हम केवल ये बनाकर छोड़ देते हैं। कई बच्चे सोच रहे हैं मैडम ये डायग्राम बना कैसे, ये डायग्राम क्या होते हैं, अष्टफलकीय डायग्राम और चतुष्फलकीय डायग्राम होते हैं। जब अपन किसी भी प्रकाशिक समावयता की बात करते हैं तो वहां पर क्या होता है, अष्टफलकीय ज्यामिति होती है, अष्टफलकीय ज्यामिति होती है। और अष्टफलकीय ज्यामिति कैसी होती है, एक बॉक्स के ऊपर नीचे इधर इधर इधर, ये अष्टफलकीय ज्यामिति। ओके, वहीं चतुष्फलकीय की बात करूं तो कैसी होती है, चतुष्फलकीय केवल चतुष्फलकीय नहीं, वर्ग समतली, चतुष्फलकीय तो ज्यामिति प्रदर्शित ही नहीं करता। चलूं आगे, बात समझ आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, ओके जी ओके। चलिए आगे, अब आता है वे पदार्थ समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को क्या कर देते हैं, एल से प्रदर्शित कर देते हैं। ध्रुवण समावयता के लिए आवश्यक निम्न शर्तें हैं। अणु सममित होना चाहिए, असममित होना चाहिए। अगर सममित हो गया, जैसे अगर अपने पास में इस तरह से मॉलिक्यूल है, एन एच थ्री, एन एच थ्री, सब जगह एन एच थ्री लगा दी, सब जगह एन एच थ्री लग गई, तो अब तो इसको कैसे भी देखो तुम, हमेशा क्या दिख रहा है, बराबर, कोई चेंज है ही नहीं। तो कभी भी सममित नहीं होना चाहिए, है ना, सममित नहीं होना चाहिए, असममित होना चाहिए। अणु अपने दर्पण प्रतिबिंब पर अध्यारोपित नहीं होना चाहिए। अध्यारोपित मतलब क्या, तो अध्यारोपित का मतलब होता है कि आप जब अपने हाथों को देख रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, अपने हाथों को जब देख रहे हैं तो आप अपने हाथ को देखो, ये एक के ऊपर अध्यारोपित हो रहा है क्या? नहीं। इसका मतलब आपके दोनों जो हाथ हैं वो परस्पर क्या हैं, मिरर इमेज हैं, एक दूसरे के प्रकाशिक समावयवी है, प्रतिबिंब समावयवी है। एक के ऊपर एक अध्यारोपित कभी भी नहीं होना चाहिए। अगर अध्यारोपित हो रहा है इसका मतलब वो कभी भी मिरर इमेज नहीं बना सकता, प्रकाशिक समावयता प्रदर्शित नहीं करता। उदाहरण के लिए सी ओ सी एन का होल थ्राइस थ्री प्लस, ये क्या है, सममित है, और ये क्या कर रहा है, प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित नहीं, क्योंकि सबके सब जगह क्या पर जुड़ा हुआ है, सी एन जुड़ा हुआ है। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो इस सिद्धांत के अब अच्छा जी, ओहो हो, ये तो क्लियर हो गया। जल्दी बताओ समावयता क्लियर हुई है नहीं सभी बच्चों की? जल्दी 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 जल्दी।
फटाफट जल्दी बताओ। ओके चलो आ जाओ। अब आता है अगली थ्योरी। वो थ्योरी कौन सी है, जरा एक नजर डालो। थ्योरी है आपका वर्नर सिद्धांत। वर्नर सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, पता है क्यों है? क्योंकि वर्नर ने सबसे पहले जो आपके पास संकुल यौगिक होते हैं, जैसे सी यू एन एच थ्री का होल फाइव सी एल और एस ओ फोर, इस तरह कोई मॉलिक्यूल दिया है, तो उसने कहा कि केंद्रीय परमाणु जो होते हैं वो दो प्रकार की संयोजकता रखते हैं, प्राथमिक और द्वितीय। पर कैसे? तो उन्होंने कहा कि कोई मॉलिक्यूल सीधा जुड़ा हुआ है तो वो प्राथमिक है, और दूसरी संयोजकता वो होती है जब वो उसके साथ में अस्थायी रूप से जुड़ा हुआ होता है। अस्थायी मतलब कि वो संकुल के अंदर नहीं, जो संकुल में है वो प्राथमिक, संकुल से बाहर है वो क्या है, हमेशा द्वितीयक संयोजकता प्रदर्शित करता है। वर्नर थ्योरी का सिद्धांत का मीनिंग समझ में आया कि वर्नर थ्योरी ने दो संयोजकताओं के बारे में बताया और किसमें बताया, संकुल यौगिकों में बताया। उसने कहा कि जो संकुल के अंदर है वो प्राथमिक संयोजकता होगी केंद्रीय धातु परमाणु की, और जो बाहर है वो द्वितीयक संयोजकता होगी। क्लियर? यस, बिल्कुल क्लियर होना भी चाहिए। चलो आ जाओ, अब इसमें कुछ बिंदु बताए गए हैं, वो मैं पढ़ लेती हूँ, जो मैंने बताए वही है। उपसहसंयोजक यौगिकों में केंद्रीय धातु परमाणु की दो प्रकार की संयोजकता होती है, प्राथमिक संयोजकता तथा द्वितीयक संयोजकता। प्राथमिक और द्वितीय, ठीक है। प्राथमिक संयोजकता आयनिक होती है, जबकि द्वितीयक संयोजकता अनायनित होती है। बिल्कुल आयनित होगी क्योंकि वो संकुल के अंदर होगी, और दूसरी संयोजकता अनायनित होगी क्योंकि वो संकुल से बाहर होगी। ओके, चलो आ जाइए। सेकंड अगला कह रहा है कि प्राथमिक संयोजकता ऋणायन द्वारा संतुष्ट होती है, जबकि द्वितीयक संयोजकता उदासीन अणु तथा ऋणायन द्वारा प्रदर्शित संतुष्ट होती है। प्राथमिक संयोजकता क्या होती है? ऋणायन द्वारा संतुष्ट होती है, क्योंकि इसके ऊपर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज, जबकि द्वितीय संयोजकता अणु जो है वो ऋणायन द्वारा क्या होती है, संतुष्ट होती है। क्लियर बात, बात समझ में आ गई होगी। तो चलते हैं आगे। अब आपके सामने क्या लिखा गया है, प्रत्येक धातु परमाणु की द्वितीयक संयोजकता निश्चित होती है, इसे धातु की उपसहसंयोजक संख्या भी कहते हैं। प्राथमिक होगी या द्वितीयक होगी, दोनों ही निश्चित ही होती है जनरली। क्यों? क्योंकि प्राथमिक संयोजकता में लिगेंड फिक्स होते हैं कि कितने हैं, वहीं पर द्वितीय संयोजकता में बाहर जो आयन रखा गया है वो होता है। तो दोनों क्या होती हैं, क्लियरली बताई जाती हैं कि प्राथमिक संयोजकता जो होती है वो कोष्टक के अंदर होती है, बड़े कोष्टक में होती है, या यूं कहूं समन्वय मंडल में होती है। वही समन्वय मंडल के बाहर जो होती है उन्हें द्वितीयक संयोजकता कहते हैं, राइट। प्राथमिक संयोजकता जो होती है उसे से जुड़े परमाणु को डॉट से और द्वितीयक संयोजकता को है जो फुल लाइन से प्रदर्शित करते हैं। बात समझ में आई? तो आ जाइए। धातु की द्वितीयक संयोजकता जुड़े समूह एक विशेष ज्यामिति का निर्माण करते हैं। देखो जी देखो, अब आपके यहाँ पर प्राथमिक से octahedral ligand NH3 satisfied only secondary valency. Octahedral ligands, octahedral NH3 है, NH3 है, NH3 है, NH3 है, NH3 है, NH3 है, राइट। तो ये सब क्या होंगे? अच्छा अच्छा, तो प्राथमिक संयोजकताएं क्या होती हैं और द्वितीयक संयोजकताएं क्या होती हैं? तो द्वितीयक संयोजकताएं जो होती है, अच्छा ध्यान से सुनना फिर, कि द्वितीयक संयोजकताएं ऑक्टाहाइड्रल को सही बैलेंस करती है, वहीं पर octahedral Cl minus satisfy secondary valency as well as primary valency. The remaining secondary valency are satisfied by NH3. यहाँ ये कहना चाह रहे हैं कि आपके पास जो Cl है, है ना, वो सेकेंडरी और प्राइमरी दोनों वैलेंसी को ही संतुष्ट कर रहा है, लेकिन केवल NH3 की बात करूं तो केवल NH3 सेकेंडरी वैलेंसी को ही सेटिस्फाइड कर रहा है। क्लियर? ऐसा क्यों हो रहा है, जरा ध्यान दो। देखो कोबाल्ट जो है उसकी समन्वय संख्या छह होती है, ठीक है। तो वो जब वो स्ट्रक्चर बनाता है तो कोबाल्ट जो है एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह, ठीक है। अब यहाँ पर NH3, NH3, NH3 सब जगह लगने चाहिए, लेकिन पांच ही NH3 अपने पास तो है ना, तो यहाँ एक Cl आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर डॉट डॉट करके क्या आ जाएगा, Cl, Cl, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि एक क्लोरीन जो है वो प्राथमिक संयोजकता और द्वितीयक संयोजकता दोनों में भाग ले रहा है। वहीं पर NH3 की बात करूं तो केवल द्वितीयक संयोजकता को प्रदर्शित कर रहा है। द्वितीयक संयोजकता जो होती है, अच्छा करेक्शन कर रही हूं मैं बात में, कि द्वितीयक संयोजकता जो होती है वो लिगेंड में अगर बात की जाए तो वो क्या करता है कि द्वितीयक संयोजकता जो होती है वो लिगेंड बड़े कोष्टक में है और प्राथमिक संयोजकता जो है वो कोष्टक से बाहर होती है, वो प्रदर्शित करता है। क्लियर? बात समझ में आ गई? तो चलते हैं आगे। अब देखो यहाँ पर नजर आ रही है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि NH3 और अपने पास क्या है, Cl है, राइट। ये Cl है प्राइमरी और ये है सेकेंडरी, ओके। यहाँ पर भी देखी जा सकती है, यहाँ पर भी देखी जा सकती है। देखो लिगेंड NH3 द्वितीयक संयोजकता और ये क्या है, प्राथमिक संयोजकता। ओके, क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, चलो आगे, आइए जी आइए। अब देखते हैं, अब अपने पास ये क्या है, प्राथमिक और द्वितीयक संयोजकता का टॉपिक तो क्लियर हो चुका है, राइट। अपन देख सकते हैं कि अपने पास, अपन ने जब स्टार्ट किया था, अपन ने जब स्टार्ट किया था, अपने पास जो टॉपिक था अपना, तो उसमें अपन ने देखा था कि अपने पास जो मॉलिक्यूल था उसके अंदर अपन ने देखा था कि अपने पास जो अपनी आ, सामने जो फ्रंट पर इमेज मैंने बताई थी उसमें भी रिप्रेजेंट जो है प्राइमरी वैलेंसी जो है वो डैश डैश से और सेकेंडरी वैलेंसी जो होती है वो डार्क लाइन से क्या क्या जाती है, रिप्रेजेंट की जाती है। तो आपको इस प्रकार मालूम चल ही गया होगा कि अपन कौन कौन सी ज्यामिति जो है अपन प्रदर्शित कर सकते हैं। अपन देख सकते हैं कि अपने पास जो ज्यामिति है वो अपन किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये जो सी एल है ये क्या है, प्राइमरी जो है वैलेंसी को रिप्रेजेंट कर रहा है, वहीं पर ये सेकेंडरी वैलेंसी को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, तो बात क्लियर हो गई होगी, बात समझ में भी आ गई होगी। तो वर्नर थ्योरी आपको क्लियर हो गई। संयोजकता बंध सिद्धांत, संयोजकता बंध सिद्धांत क्या होता है बच्चों? जनरली थ्योरीज में जब बात की जाती है तो थ्योरीज ये कहती हैं कि आपके पास कोई भी मॉलिक्यूल है, संकुल मॉलिक्यूल है, उस संकुल मॉलिक्यूल में कौन से कक्षक भाग लेते हैं। जब कक्षक भाग लेते हैं तो उस दौरान उन कक्षकों में कौन कौन से इलेक्ट्रॉन किस किस तरीके से अरेंज होते हैं और इलेक्ट्रॉनों के अरेंजमेंट से कक्षकों की आकृति कैसी हो जाती है और वो साथ ही कौन से गुण प्रदर्शित करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर वो चतुष्फलकीय ज्यामिति, वर्ग समतलीय ज्यामिति किस तरह से, तो ये सब वीबीटी थ्योरी में ही समझाया गया था और इसके अंदर सभी कक्षक भाग ले सकते हैं ऐसा बताया गया था। तो सच में क्या है, कैसा है, एक नजर डालते हैं इनके नियमों पर। ओके, आइए तो संयोजकता बंध थ्योरी में क्या कहा गया है देखते हैं। तो सबसे पहले बताया गया है ये सिद्धांत जो है पॉलिंग ने दिया था। उनके अनुसार संकुल यौगिकों में केंद्रीय धातु परमाणु या आयन उपसहसंयोजक, क्या बेटा उपसहसंयोजक क्या हो जाता है, बंध बनाने वाले जो यौगिक होते हैं वो क्या करते हैं, उनमें जो रिक्त कक्षक उपस्थित होते हैं वो उनके अंदर लिगेंड भर देते हैं और लिगेंड के द्वारा इलेक्ट्रॉनों का समावेश हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ केंद्रीय धातु आयन की रिक्त कक्षक संकरित होकर समान संख्या में समान ऊर्जा के नए संकरित कक्षकों का निर्माण करते हैं। इन संकरित कक्षकों की ज्यामिति निश्चित होती है और संकुल यौगिकों की ज्यामिति निम्न प्रकार से दी गई है। ये क्या कहना चाहता है, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे।
ये कहना चाह रहे हैं कि आपके पास यदि क्या है, कोई संकुल यौगिक है, जैसे कि अपने पास है सी ओ एन एच थ्री का होल फोर या सिक्स एस ओ फोर, राइट, ऐसा संकुल है, तो इसकी ज्यामिति कैसी होगी? ओके, इसके अंदर ज्यामिति को ज्ञात करना है तो आप सब इलेवेंथ में पढ़ के आए हैं कि हमें संकरण पता होना चाहिए और संकरण जिसका पता होगा उसकी ज्यामिति आ जाएगी। ज्यामिति आने के बाद में इसके अणु जो हैं उनके अंदर कैसे गुण पाए जाते हैं और वो गुण चुंबकीय हैं या फिर अनुचुंबकीय हैं या प्रतिचुंबकीय हैं, इनके बारे में भी चर्चा की जा सकती है। राइट, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ओके जी, ओके ओके डन। तो ये बात तो समझ में आ गई कि जो संयोजकता सिद्धांत है, वो जो वीबीटी थ्योरी है, वो संकुल मॉलिक्यूल में जो कक्षक होंगे, जो भी मॉलिक्यूल्स में उपस्थित जो धातु होगी, उन धातु के जो कक्षक होंगे, उन कक्षकों में लिगेंड कैसे अरेंज होंगे, कैसे उनमें इलेक्ट्रॉन समावेशित होंगे, वो सब बताएगा। ओके, साथ ही वो बताएगा कि केंद्रीय धातु के डी कक्षक में उपस्थित इलेक्ट्रॉन यौगिक के संकरण और ज्यामिति में व्यवस्थित हो जाता है। राइट, बात समझ में आ गई, वीबीटी थ्योरी का मान बात तो क्लियर हो गई। उसके बाद जैसे वीबीटी थ्योरीज में अपने को संकरण बताना है तो कौन कौन से कितने केंद्रीय धातु के पास में कितने लिगेंड जुड़ते हैं और वो लिगेंड जुड़ करके किस तरह से कक्षक नए ज्यामिति प्रदर्शित करते हैं, तो कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं। अगर किसी मॉलिक्यूल की समन्वय संख्या क्या हो बेटे, किसी मॉलिक्यूल की समन्वय संख्या यदि दो है तो इसका मतलब उसका संकरण क्या होगा, एसपी, और वो कैसी ज्यामिति दिखाएगा, रेखीय। वहीं पर अगर आप बात करें जिसकी उपसहसंयोजक संख्या तीन है तो वो एस पी टू, चार है तो एस पी थ्री, और उनकी आकृति त्रिकोणीय और चतुष्फलकीय होगी। वहीं चार है तो दो तरीके से हो सकती है, एस पी थ्री चतुष्फलकीय और डी एस पी टू वर्ग समतलीय। वर्ग समतलीय कुछ इस प्रकार होगी, हाँ या ना जल्दी बताओ। चतुष्फलकीय कुछ इस प्रकार होगी, त्रिकोणीय जो है वो कुछ इस प्रकार होगी और रेखीय जो है वो कुछ इस प्रकार होती है। क्लियर, बात समझ आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। बात समझ में आ रही है, हाँ या ना? कक्षक जो होंगे डी एस पी सभी कक्षक भाग ले सकते हैं, संकरण में तो कोई इतना है नहीं। तो वीबीटी ने तो कहा कि संकरण जो होगा उसी के आकृति के वो होंगे, लेकिन बस इतना ध्यान रखो कि प्रत्येक कक्षक में लिगेंड जो है अपने दो इलेक्ट्रॉन देता है, यानी इलेक्ट्रॉन युग्म का दान करता है। ओके, चले आ जाइए। दूसरा है त्रिकोणीय या द्विपिरामिडीय।
अष्टफलकीय और अष्टफलकीय, राइट। डी एस पी टू या D two S P three दोनों ही अष्टफलकीय ज्यामिति प्रदर्शित करते हैं। त्रिकोणीय द्विपिरामिड इस तरह से होगा बेटा, ये त्रिकोणीय द्विपिरामिड है, ओके। और अष्टफलकीय तो आप सब जानते ही हैं, मैंने पीछे भी बताया हुआ है, ये अष्टफलकीय होता है, ओके। अब डी जो आगे है उसका मतलब क्या होता है, अगर किसी भी केंद्रीय परमाणु में एन माइनस वन डी कक्षक भाग ले रहा है, एन माइनस वन डी कक्षक यदि भाग ले रहा है तो वहां हो जाता है क्या, डी टू, और जब एन डी कक्षक भाग ले रहा है तो ये डी पीछे की तरफ आ जाता है। कई बच्चों को कंफ्यूजन रहता है कि मैम एन डी और एन माइनस वन डी का मतलब क्या है। तो अगर आपके पास कोई मॉलिक्यूल है उसमें three D four S four P भाग ले रहे हैं तो, तो ये होगा D two S P three, वहीं पर फोर एस फोर पी और क्या ले रहा है फाइव फोर डी कक्षक भाग ले रहा है, तो उस समय आपको कौन सा होगा, S P three D two. Clear? अभी एग्जाम्पल देखेंगे, अभी एग्जाम्पल करेंगे तो आपको बात समझ में आ जाएगी। ये आपको क्लियर हुआ या नहीं, आप फटाफट मुझे कमेंट में लिखकर बता दीजिए कि यस मैम हमें समझ में आ गया है। जल्दी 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 बिना किसी देरी के फटाफट बता दीजिए। चलें, आइए जी आइए, चलते हैं आगे। आप कह रहा है क्या, ये कह रहे हैं कि प्रत्येक लिगेंड के पास कम से कम एक कक्षक होता है जिसके पास एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म होता है। प्रत्येक लिगेंड के पास में इलेक्ट्रॉन युग्म होगा, सही बात है। लिगेंड का नाम ही, लिगेंड का अर्थ ही यही है कि क्या, कि उसके अंदर क्या हो जाता है, उसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता होती है, राइट। और केंद्रीय धातु परमाणु वह होता है जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। क्लियर? ओके जी ओके। यदि किसी संकुल यौगिक में एक या अधिक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं तो वह संकुल यौगिक अनुचुंबकीय प्रकृति का होता है। यदि संकुल यौगिक में उपस्थित सभी इलेक्ट्रॉन युग्मित होते हैं तो वह संकुल प्रतिचुंबकीय होता है। ये क्या कह रहे हैं कि संकुल की जो ज्यामिति है वह ठीक है, हमें पता चल गई कि संकरण के आधार पर वह अष्टफलकीय हो सकता है, त्रिकोणीय द्विपिरामिड हो सकता है, लेकिन अगर इलेक्ट्रॉन युग्मित है तो क्या होगा, अगर इलेक्ट्रॉन युग्मित नहीं है तो क्या होगा। तो कहा गया कि अगर इलेक्ट्रॉन युग्मित है तो प्रतिचुंबकीय है और यदि अयुग्मित है तो वो अनुचुंबकीय होता है। साथ ही एक इंपॉर्टेंट बात इसी में यदि ये कह दिया जाए कि संकुल का कलर कैसा होगा, रंग कैसा होगा, तो कहा कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है तो वो क्या होंगे, हमेशा रंगीन होंगे, कलरफुल होंगे। ओके, यस, बात समझ में आ गई होगी। VBT theory is a very important theory for a किसके लिए, जिस जो मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर्स को आपको पता करना है और जिसमें सभी कक्षक भाग ले सकते हैं, एस, पी और डी सभी। ओके, इसमें केवल वो नहीं है कि डी कक्षक ही लेंगे, नो नो, एस, पी और डी सभी कक्षक आराम से भाग ले सकते हैं। ये ज्यामिति को व्यक्त करता है। ओके, बात समझ में आ गई तो फटाफट बोलो यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। चले आइए जी आइए। अब आपके सामने स्क्रीन पर एक एग्जाम्पल दिया है जिसे अपने को देखना है, क्या है ये। संयोजकता आबंध सिद्धांत का प्रयोग करके C O C L four two minus की संरचना तथा चुंबकीय प्रकृति को बताइए। ठीक है, ये क्या कह रहे हैं, आपको एक चुंबकीय प्रकृति को बताना है, किसका यूज करके, संयोजकता बंध सिद्धांत का उपयोग करके। ठीक है, सबसे पहले क्या करना है, ये तो आंसर लिखा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको क्या करना है वो ध्यान दो। जैसे ही आपको वीबीटी थ्योरी दी जाती है और उसके आधार पर मॉलिक्यूल की व्याख्या पूछी जाती है, उसका एक्सप्लेनेशन पूछा जाता है, तो आपको क्या करना है जरा ध्यान से देखो। आपको सबसे पहले उस मॉलिक्यूल को देखकर लिख देना है सी ओ सी एल फोर। ठीक है, लिख दिया। लिख करके आपको देखना है कि इस मॉलिक्यूल का परमाणु क्रमांक कितना है। जैसे ही आप CO का परमाणु क्रमांक देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि परमाणु क्रमांक है 27 और परमाणु क्रमांक ज्ञात करके आप उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख देंगे। ठीक है, उसके बाद आप इस मॉलिक्यूल की क्या निकालेंगे, ऑक्सीकरण अवस्था। क्या निकालेंगे, ऑक्सीकरण अवस्था। कैसे निकालेंगे, सभी बच्चे ध्यान देंगे बोर्ड की तरफ। आपको CO की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है तो आपको करना है COCl4 में CO को X मानना है, क्लोरीन पर माइनस वन चार्ज होता है और कितने हैं चार, तो X बराबर माइनस चार, X बराबर कितना हो गया प्लस चार। क्लियर, यस और नो जल्दी बता दो, हाँ या ना, जल्दी। अच्छा ठीक है, अब अपने पास में कोबाल्ट और ये सी एल फोर ही तो है, अच्छा ऊपर माइनस टू भी है तो बराबर में माइनस टू, तो x बराबर क्या हो गया minus two plus four plus का टू, तो x पर क्या आ गया प्लस। ओके, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, माइनस टू भी लिखा हुआ है। ठीक है बेटा, ऑक्सीडेशन स्टेट पता चल गई, यानी कि कोबाल्ट पर कितना चार्ज है प्लस टू, यानी कि अब आपको CO plus two का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना है। लिख दीजिए one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D seven. Okay, अब जरा ध्यान दो, ये बाह्यतम कक्ष है बेटे, हाँ या ना? बिल्कुल है। और बाह्यतम कक्ष में एन एस, एन पी और एन डी कक्षक आ रहा है, राइट। इसका मतलब आपका जो संकरण होगा एस, पी और डी से बनेगा। अब कितने एस, कितने पी, कितने डी, वो एक बार चेक कर लेते हैं, कर लें चेक। आ जाइए, आपके पास कितने एस हैं?
एस कक्षक में एस, पी और डी, ठीक है, एक दो तीन चार और पांच, ठीक है। अब आइए सीओ प्लस टू के लिए three D four S four P, ठीक बात है, क्योंकि बाह्यतम कक्ष में तो ये चीज हो गई आपके पास, ये तो समझ में आ गया, ये पूरे भरे हुए हैं, ये खाली है, अपने को तो खाली ही चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो लिगेंड होता है वो दो इलेक्ट्रॉन एक साथ देता है, या यूं कहूं इलेक्ट्रॉन युग्म का दान करता है। ठीक बात है, कोई दिक्कत भी नहीं है। तो यहाँ पर एस, पी और डी तो भाग लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ डी आ गया, यहाँ एस आ गया, यहाँ पी, खाली है कक्षक, ओके। अब देखो ये एन माइनस वन डी नहीं है क्या, ये एस और ये पी, ठीक है। तो इसका मतलब आपका संकरण जो आएगा वो क्या आएगा, डी, एस और पी आएगा, ठीक है। अब देखो कितने डी, कितने एस, कितने पी भाग ले रहे हैं। आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन है डी में, सात, भर दो, दो दो चार पांच छह सात, ठीक है। अब जब आप इसे उत्तेजित करेंगे तो ये क्या होगा, युग्मित होना चाहेगा। लेकिन आपके पास जो लिगेंड है वो कब युग्मित होते हैं, कब नहीं इलेक्ट्रॉन को युग्मित करते हैं, इसका वीबीटी ने कुछ नहीं बताया। तो आपने तो इलेक्ट्रॉन भर दिए, उसके बाद में खत्म, ठीक है, क्योंकि प्रबल लिगेंड दुर्बल लिगेंड की चर्चा वीबीटी थ्योरी में तो नहीं थी। तो इन्होंने जैसा ही था वैसा भर के आगे के कक्षक खाली थे। इन्होंने कहा कि अपने पास में जो डी कक्षक हैं वहां पर अपन इसको क्या करेंगे, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर डी कक्षक एक दो तीन, एक दो तीन चार, आपके पास कितने डी कक्षक हैं, तो कहा कि चार, एक दो तीन और चार, राइट, हाँ या ना, जल्दी बताओ फटाफट फटाफट फटाफट। तो आपके पास जो सीएल है एक दुर्बल लिगेंड है, इसलिए इलेक्ट्रॉनों का युग्मन नहीं होता है। क्या नहीं होता है, इलेक्ट्रॉनों का युग्मन नहीं होता है। तो यहाँ पर क्या आ गया, sp3 संकरण। क्लियर, बात समझ में आ गई, यानी कि COCl4 में क्या संकरण पाया जाता है, sp3 संकरण पाया जाता है। बात समझ में आ गई। डी क्यों नहीं आया, क्योंकि यहाँ पर जो डी था उसमें रिक्त कक्षक मौजूद नहीं है। क्लियर, यहाँ पर मैंने डी क्यों बताया था, क्योंकि यहाँ पर अपन इलेक्ट्रॉन भरे नहीं थे, तो डी कक्षक भी है, एस भी है, पी भी है, लेकिन जब इलेक्ट्रॉन भरने की बारी आई तो वहां पर अपने पास डी में रिक्त कक्षक था ही नहीं। जब था ही नहीं तो वो संकरण में भाग ले ही नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपके पास इलेक्ट्रॉन युग्म भरना है।
एक इलेक्ट्रॉन नहीं, दो इलेक्ट्रॉन भरने हैं तो पूरा कक्ष खाली चाहिए। क्लियर बेटा? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए yes ma'am. Okay, VBT theory का एग्जाम्पल आपको क्लियर हो गया होगा तो फटाफट जल्दी से आप यह क्लियर है तो एक बात एन आई सी एन का होल फोर इसका आप खुद निकालेंगे जल्दी जल्दी जल्दी, एन आई सी एन का होल फोर, ठीक है, और एक निकालेंगे एन आई सी ओ का होल फोर, इन दोनों का आप निकालेंगे, जल्दी से बता देंगे। माइनस टू है एन आई सी एन फोर पर माइनस टू है। ओके, तो जल्दी से इन दोनों का आप इस तरह से करके निकालेंगे ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। चले आगे, ओके डन। ये तो आपका वीबीटी थ्योरी का हो गया। अब आगे चलते हैं। अब वीबीटी जो थ्योरी है उसमें क्या कमियां रह गई, क्योंकि उसके बाद में ही तो सीएफटी पढ़ोगे आप, बिल्कुल। तो वीबीटी में जो कमियां रह गई उनको क्या थी वो देखें, फिर उनको दूर करेंगे सीएफटी के माध्यम से। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कमियों के बारे में देखते हैं। यह सिद्धांत संकुल यौगिकों में रंग और स्पेक्ट्रम की व्याख्या करने में असमर्थ था, है ना। इसने नहीं बताया कि अगर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन ये कलरफुल है तो कैसे हुआ। VBT is not explain that, right. उसने नहीं बताया कि संकरण में अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन अयुग्मित है तो वहां पर उसकी स्थिति कैसी होगी। ये तो बताया अयुग्मित है तो अनुचुंबकीय है, लेकिन ये नहीं बताया ये कलरफुल होगा या नहीं। ओके, सेकंड, दुर्बल प्रबल लिगेंड के मध्य अंतर नहीं बताया, बिल्कुल सही बात है। यह सिद्धांत संकुल यौगिकों की यह विधि की व्याख्या भी नहीं कर सकता है। संकुल यौगिकों की मैकेनिज्म तो नहीं आई, कहीं पर भी नहीं आई। यह सिद्धांत चार उपसहसंयोजक संख्या वाले यौगिकों के चतुष्फलकीय और वर्ग वर्ग समतलीय होने की भी व्याख्या ठीक प्रकार से नहीं कर पाया। जैसे निकल है ना, निकल सीओ के साथ भी है और सीएन के साथ भी है। आप निकालोगे ना तो आपको मालूम चलेगा यहाँ चतुष्फलकीय भी चल रहा है और वर्ग समतलीय भी चल रहा है। What is the major difference between N I C N four और एन आई सी ओ का होल फोर? यह वीबीटी थ्योरी तो नहीं समझा पाया, लेकिन इन कमियों को दूर करने के लिए कौन आया? अगली थ्योरी आई जिसे अपन कौन सी थ्योरी कहते हैं? क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत, जिसे अपन V C F T theory भी कहते हैं। कौन सी थ्योरी राजा? C F T, crystal field theory, crystal क्षेत्र सिद्धांत, राइट। ये थ्योरी क्यों दी गई थी? ये थ्योरी दी गई थी वीबीटी थ्योरी की जो कमियां हैं उनको दूर करने के लिए, लेकिन इसकी एक प्रमुख विशेषता थी कि ये केवल और केवल डी कक्षकों के लिए दी गई थी। क्रिस्टल फील्ड जो थ्योरी थी वो केवल और केवल किसके लिए दी गई थी? डी कक्षकों के लिए, यानी डी ऑर्बिटल जो होते हैं उनके लिए दी गई। इन क्षेत्रों में कौन सा विपाटन होता है, ये किस तरह से एग्जिस्ट करते हैं, ये सब यहीं पर बताया गया था। तो चलें शुरू करें। It's a very important topic, जरा ध्यान से पढ़ो। बातें तो कर रहे हो मुझे पता है, लेकिन बाद में कर लेना। वो जो तुम्हारी फ्रेंड आई है, बेस्ट फ्रेंड आई है ना, भैयाओं की बहनें, वो बाद में बात कर लेना। अभी पढ़ाई कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। समय हाथ से निकल गया तो फिर लौट कर कभी नहीं आता वो। चले आइए जी, आइए चलते हैं आगे। इस सिद्धांत के अनुसार लिगेंड बिंदु आवेश या बिंदु द्विध्रुव होता है। ये लिगेंड धातु आयन के आसपास सममित व्यवस्था में धातु आयन पर विद्युतीय विभव क्षेत्र का निर्माण करते हैं, जो केंद्रीय धातु आयन के डी ऑर्बिटल पर प्रतिकर्षण प्रभाव डालते हैं। यानी क्रिस्टल फील्ड जो थ्योरी है वो डी कक्षकों के विपाटन पर आई। और ये विपाटन क्यों हुआ? क्योंकि डी कक्षक जो है वो समान ऊर्जा के पांच कक्षक थे जो एक ही जगह पर रखे गए थे, लेकिन इनके ही मध्य जब प्रतिकर्षण हुआ, क्यों हुआ? क्योंकि कुछ जो थे वो अधिक ऊर्जा वाले थे, कुछ कम ऊर्जा वाले थे, तो उनमें क्या हुआ? प्रतिकर्षण हुआ। तो कुछ कक्षक ऊपर चले गए और कुछ कक्षक नीचे चले गए, यानी सामान्य ऊर्जा से कुछ कक्षकों का ऊपर की तरफ विपाटन हो गया और कुछ कक्षकों का नीचे की तरफ। और ये क्यों हुआ? क्योंकि डी कक्षक जो हैं, डी कक्षक के जो ऑर्बिटल्स होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक तो अक्ष पर विन्यासित है और एक अक्ष में विन्यासित है। क्या है? अक्ष में विन्यासित है। तो अक्ष पर और अक्ष में विन्यासित होने का कारण ही यही है कि इन पे अक्ष पर थे, अक्ष में थे, तो इनमें आपस में क्या हो गया? प्रतिकर्षण। और प्रतिकर्षण होने की वजह से कुछ कक्षक ऊपर की ओर चले गए और कुछ कक्षक नीचे की ओर। इसी प्रकार की जब कक्षकों में क्या हुआ, विभाजन हुआ, तो उसे अपन ने नाम क्या दिया? कक्षकों में विपाटन प्रतिकर्षण के कारण हो गया। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। चलते हैं आगे। क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत की कुछ विशेषताएं हैं, यानी ये सिद्धांत जो है वो क्या कहना चाहता है। तो सबसे पहले कहना चाहता है कि संकुल लवणों में केंद्रीय धातु आयन धनायन होता है। सही बात है। आप कोई भी, जैसे कि आपने लिखा सी ओ एन एच थ्री का होल सिक्स, सही है, तो इसमें ये क्या है आपका, कैसा है ये, ये हमेशा धनायन ही रहेगा, कभी ऋणायन नहीं हो सकता। ये तो सब वेल नोन है कि धातुएं हमेशा क्या होती है, पॉजिटिव चार्ज गेन करती है, राइट। आगे चलते हैं। लिगेंड पर असहभाजित इलेक्ट्रॉन जोड़ा होने के कारण इसे बिंदु आवेश के रूप में मान लिया जाता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर असहभाजित यानी जो बंध बनाने में भाग नहीं लेते हैं, जिन्हें आप लोन पेयर कहते हैं। क्या कहते हैं जी? आप इन्हें लोन पेयर कहते हैं, जैसे ओ एच और एन एच थ्री।
इन सब पर क्या होता है, इन पर हमेशा NH3 जो है इनके ऊपर क्या होता है, शून्य आवेश मान लिया जाता है, क्योंकि इनके पास लोन पेयर है। तो ये क्या होते हैं, इनकी जो समन्वय संख्या होती है, या यूं कहूं कि इन लिगेंडों के लिए जो उपसहसंयोजक संख्या होती है इनकी, वो क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है। इनके लिए जो आवेश का मान होता है वो शून्य हो जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई। नेक्स्ट ये क्या लिख रहा है, कक्षकों की अपेक्षित ऊर्जाएं सदैव समान नहीं होती है। सही बात है, भिन्न भिन्न है तभी तो उनमें विपाटन हो गया था। केंद्रीय धातु आयन तथा लिगेंड में विपरीत आवेश होने के कारण दोनों के मध्य आयनिक बंध कार्य करने लगता है। लिगेंड और जो धातु है, केंद्रीय धातु परमाणु है, तो आप सब जानते हैं बेटा कि NH3 है और Cu है, तो ऑफ कोर्स इनके बीच में जो बंध बनेगा वो बंध क्या होगा, उपसहसंयोजक बंध होगा, एक प्रकार का आयनित बंध होगा, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है और दूसरा ले रहा है। देने की वजह से पॉजिटिव, लेने की वजह से नेगेटिव चार्ज कंटेन हो जाते हैं। और ये आवेश जब चार्ज जो है वो जब सेपरेट हो जाते हैं तो उन्हें अपन क्या कह देते हैं, आयनिक बंध कह देते हैं। जनरली ये अगर आप बात करते हैं तो ये उपसहसंयोजक बंध ही होता है। ओके, चलो आगे, आइए जी आइए। फिर ये कह रहे हैं कि जटिल जो यौगिक है उनके स्पेक्ट्रा विभिन्न कक्षकों की विभिन्न ऊर्जाओं के मध्य इलेक्ट्रॉनिक संक्रमण के आधार भी समझ सकते हैं। लिगेंडों के ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन धनायन के संयोजकता इलेक्ट्रॉन को प्रतिकर्षित करते हैं। लिगेंड के ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन्स, लिगेंड जब इलेक्ट्रॉन किसको देते हैं, जब केंद्रीय धातु परमाणु को देखते हैं तो उनके मध्य क्या हो सकता है, परस्पर प्रतिकर्षण हो सकता है। और संभ्रंश के कारण इनमें क्या हो जाता है, समाप्त होकर ये कक्षक विभिन्न ऊर्जा स्तर प्राप्त कर लेते हैं। साथ ही इनकी संयोजकता इलेक्ट्रॉन जो है उनमें क्या आ जाता है, परिवर्तन आ जाता है और उपसहसंयोजी यौगिक व चुंबकीय गुण ये प्रदर्शित करने लग जाते हैं। डी कक्षकों का विपाटन अधिक होने पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या में कमी हो जाती है और चुंबकीय गुण भी कम हो जाते हैं। अगर अपन बात करें कि अपने पास यदि एक पांच कक्षक एक साथ रखे गए हैं और पांच कक्षकों में आप देखें कि एक दो तीन, राइट, लेकिन यदि ये युग्मित हो जाएं तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, कम हो गए। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन कम हो गए तो यहाँ पर अब क्या होगा, अयुग्मित कम होने की वजह से ये कलर लेस हो जाते हैं, रंगहीन हो जाते हैं। ये सब थ्योरीज जो है वो सीएफटी ने बहुत अच्छे से समझाई थी। इसने ये भी बताया है कि प्रबल लिगेंड दुर्बल लिगेंड कौन-कौन से होते हैं। तो देखो लिगेंड के लिए भी डेल जीरो, इसे इस तरह से लिखते हैं, का मान अधिक होता है, उन्हें प्रबल क्षेत्र लिगेंड कहते हैं, जैसे C O C A N O two. ये क्या है, डेल जीरो क्या है, ये एक विपाटन ऊर्जा है बेटा। क्या है, विपाटन विपाटन। आप अगर देखना चाहें तो देख सकते हैं जनरली कि अपने पास जो भी डी कक्षक है पांच, उन डी कक्षकों में अपन बात करें बेटा तो डी कक्षक इस तरह से विभाजित हो जाते हैं, तीन कक्षक नीचे और दो कक्षक क्या आ जाते हैं बेटे, ऊपर आ जाते हैं। तो तीन कक्षक वो नीचे और ऊपर आने से इनको दो भागों में बांटा और नाम दिया टी टू जी और ई जी। जब ये क्या होते हैं, परस्पर क्या हो जाते हैं, ये कक्षक जब क्या हो जाते हैं, विपाटित हो जाते हैं, तो इनके बीच जो ऊर्जा का अंतर होता है उसे क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा कहा जाता है, C F S E, crystal field क्या, separation energy, right, C F S E के नाम से जाना जाता है, जिसे अपन शॉर्ट में डेल जीरो, जीरो का मतलब ऑक्टाहाइड्रल और डेल टी मतलब टेट्राहाइड्रल के रूप में व्यक्त करते हैं। अगर ई जी ऊपर टी टू जी नीचे है तो उसे अपन कहते हैं ऑक्टाहाइड्रल, और वहीं पर यदि ई जी नीचे है और टी टू जी क्या है, ऊपर है, तो अपन इन्हें क्या कहते हैं, इन्हें अपन कह देते हैं क्या बेटा, टेट्राहाइड्रल। ओके क्लियर, बात समझ में आ गई होगी, फटाफट देख लीजिए जल्दी से ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। ओके डन, चलते हैं आगे। तो देखिए अब ये क्या कहना चाहते हैं, देखो वही कह रहा है ना, यह लिगेंड जिसमें सी एफ एस ई का मान कम होता है दुर्बल क्षेत्र लिगेंड कहते हैं। प्रबल क्षेत्र संकुल या दुर्बल क्षेत्र संकुल का आप अर्थ देखना चाहें तो का बनना, यानी प्रबल क्षेत्र लिगेंड क्या होते हैं, दुर्बल क्षेत्र लिगेंड क्या होते हैं, तो कैसे बनते हैं अपन देखते हैं। इन संकुलों का बनना दो कारकों पर निर्भर करता है, क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा ऑक्टाहाइड्रल के रूप में, युग्मन ऊर्जा जब इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, युग्मित होते हैं। यदि सी एफ एस ई का मान युग्मन ऊर्जा से अधिक है, यानी अगर आप दो विपाटन की बात करें, इस ऊर्जा का मान क्या है भाई, ज्यादा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, युग्मन, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का क्या हो जाता है, युग्मन। अगर ये मान कम है, अगर ये मान कम है तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का क्या नहीं होगा, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का युग्मन नहीं होगा। ठीक है, जब सी एफ एस ई का मान कम तो इलेक्ट्रॉन का युग्मन कभी नहीं होता, जब C S, C F S E का मान ज्यादा तो युग्मन हो जाता है। क्लियर? या यूं कहूं युग्मन ऊर्जा का मान कम तो इलेक्ट्रॉन युग्मित हो जाते हैं, और जब सी एफ एस ई का मान ज्यादा होता है तो इलेक्ट्रॉन युग्मित हो जाते हैं। एक ही बात है, दोनों तरह को दोनों तरह से आप बात ज्ञात कर सकते हैं। देखो यहाँ लिखा है ना, यदि सी एफ एस ई का मान युग्मन ऊर्जा से अधिक है तो डेल जीरो यानी पेयर एनर्जी का मान क्या है, कम है, तो स्ट्रॉन्ग फील्ड कॉम्प्लेक्स बनता है, यानी कि क्या, प्रबल क्षेत्र लिगेंड, प्रबल क्षेत्र लिगेंड बनता है। इसे निम्न चक्रण संकुल भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन आता है, निम्न चक्रण संकुल मतलब प्रबल क्षेत्र लिगेंड, उच्च चक्रण संकुल मतलब दुर्बल क्षेत्र लिगेंड। ओके, यहाँ पर यदि पेयरिंग एनर्जी का मान ज्यादा है तो क्या होंगे, वो पेयरिंग होगी नहीं, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन ज्यादा रहेंगे, तो उन्हें अपन क्या कहते हैं, उच्च चक्रण चक्रण संकुल कहते हैं। चले, तो ये प्रबल क्षेत्र लिगेंड और दुर्बल क्षेत्र लिगेंड होते कौन कौन से हैं, जरा एक नजर डालते हैं। लिगेंड में विपाटन क्षेत्र की बात करें तो आपके पास में ये एक श्रेणी दी गई है बेटा, दी गई है ना। इस श्रेणी में जो सबसे लास्ट में लिखा गया है वो सबसे ज्यादा प्रबल है। अगर प्रबल क्षेत्र लिगेंड हुआ, प्रबल क्षेत्र लिगेंड हुआ तो वो निम्न चक्रण होगा, निम्न चक्रण होगा, ठीक है। और जब निम्न चक्रण होता है तो क्या होता है, निम्न चक्रण होता है, प्रबल क्षेत्र लिगेंड होता है, तो ये क्या कह रहा है पीछे अपने को, तो इसमें युग्मन ऊर्जा का मान क्या हो जाता है, ज्यादा हो जाता है। युग्मन ऊर्जा का मान क्या हो जाता है, युग्मन ऊर्जा का मान ज्यादा, यानी इलेक्ट्रॉन का युग्मन नहीं, युग्मन नहीं। क्लियर। और वहीं पर यदि अपन इनकी बात करें तो ये क्या है, दुर्बल क्षेत्र लिगेंड से हैं, और दुर्बल क्षेत्र लिगेंड से हैं तो ये क्या कर देंगे, दुर्बल क्षेत्र लिगेंड से हैं तो इनमें क्या होगा, उच्च चक्रण होगा, उच्च चक्रण होगा। इनमें पेनिक एनर्जी का मान क्या होगा, कम, और यहाँ पर क्या हो जाता है, युग्मन हो जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर है, बहुत अच्छे से क्लियर है ये चीजें आपको। आई थिंक मैंने पूरा कोशिश किया है ताकि आपको बात समझ में आ जाए, ठीक है। मेनली आप सीओ को याद रखना, सीएन का याद रखना, वैसे ही आप सीएल को याद रखना और एफ को याद रखना, ये दुर्बल क्षेत्र लिगेंड के होते हैं। तो चतुष्फलकीय संकुल जब बात करते हैं तो उनका विपाटन किस प्रकार से होता है एक बार चेक कर लेते हैं। चतुष्फलकीय संकुल यौगिकों में डी कक्षकों का विपाटन अष्टफलकीय संकुलों की तुलना में विपरीत होता है, यानी ईजी कक्षकों की ऊर्जा कम, टी टू जी कक्षकों की ऊर्जा अधिक होती है। वहीं यदि आप ईजी और टी टू जी कक्षकों के मध्य क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन को देखें तो आप देखेंगे कि चतुष्फलकीय संकुलों के लिए डेल टी का मान कम होता है। चतुष्फलकीय यौगिक सदैव उच्च चक्रण संकुल का निर्माण करते हैं क्योंकि डेल टी का मान युग्मन ऊर्जा से कम होता है, यानी कि ये क्या होते हैं, उच्च चक्रण वाले होते हैं, तो युग्मन ऊर्जा ज्यादा तो इलेक्ट्रॉन कभी भी युग्मित नहीं होंगे। ओके, क्लियर, ठीक है जी, चलते हैं आगे। आपके सामने स्क्रीन पर टेट्राहाइड्रल और ऑक्टाहाइड्रल संकुल बनाए गए हैं, दिखाई दे रहा है आप सबको? बिल्कुल। तो यहाँ ऑक्टाहाइड्रल और टेट्राहाइड्रल में विपाटन आप देख सकते हैं। जैसे आपको पांच कक्षक दिए गए थे, पांच कक्षकों में पाँच कक्षकों में तीन कक्षक कहाँ है? नीचे और दो कक्षक ऊपर है, यानी कि ये कौन सा है? ऑक्टाहाइड्रल। यहाँ पर सी एफ एस सी की वैल्यू को यदि आप चेक करें तो यहाँ पर और यहाँ पर वैल्यू को चेक करें तो यहाँ पर वैल्यू क्या है? कम है और यहाँ पर वैल्यू क्या है? ज्यादा है। क्लियर? यानी ज्यादा है ना सी एफ एस सी, तो ये निम्न चक्रण संकुल है और यहाँ पर उच्च चक्रण संकुल है। क्लियर? बात समझ आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, चलूं आगे, आ जाइए। अब आता है आगे आपके सामने ऑक्टाहाइड्रल जो संकुल होता है उसमें विपाटन जब अपन करते हैं तो टी टू जी नीचे, ई जी ऊपर होता है और इनके बीच की जो वैल्यू होती है वो इस प्रकार दी गई है। इन दोनों को यदि आप मिला लें तो इनकी वैल्यू जो है वो कितनी आएगी, यानी आप यदि इन दोनों को जोड़ दें तो आपके पास सी एफ एस ई की वैल्यू जो है वो कितनी आती है। तो कहा गया है कि आपको टेट्राहाइड्रल की जगह हमेशा ऑक्टाहाइड्रल को ही प्रेफर करना है। यहाँ पर भी अपन ऑक्टाहाइड्रल ही पढ़ते हैं, टेट्राहाइड्रल नहीं पढ़ते क्योंकि उसमें बॉन्ड एंगल चेंज नहीं होते हैं, वो एग्जिस्ट भी नहीं करता है। तो यहाँ पर ये जो वैल्यू आपको दी गई है वो होती है 1.0 C F S E, right. ये दोनों को जोड़ने पर ये वैल्यू जो आई है वो डेल के आधार पर आई है और यहाँ पर सी एफ एस ई की वैल्यू डायरेक्ट यदि आप बात करें तो 1.0 होती है, यानी कि एक होती है क्या 0.6, एक होती है 0.4, राइट। ये है 0.6, ये है 0.4। क्लियर? अगर यस तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। बात समझ में आ गई तो फटाफट बता दीजिए जल्दी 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 जल्दी। ओके जी ओके, चलूं क्या आगे? यस, चलते हैं आगे। अब इसकी थोड़ी कमियाँ देख लेते हैं। ये कह रहे हैं कि धातु और लिगेंड के मध्य संयोजकता जो होती है उनको डिफाइन नहीं कर पा रहा है, बिंदु आवेश क्या होता है वो नहीं बता पाता है, विपाटन कब कम कब ज्यादा वो भी नहीं बता पाता है, इनमें दुर्बल क्षेत्र कब खत्म होता है कब प्रबल शुरू होता है, इसकी व्याख्या भी सीएफटी प्रॉपर नहीं कर पा रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी डी कक्षकों का विपाटन तो समझा ही दिया था। ओके, चले आइए अब अगला टॉपिक आता है सीएफटी के बाद कार्बोनिल कंपाउंड्स, यानी सीओ से मिलकर बने हुए यौगिक कौन कौन से होते हैं। सीओ जो है उसकी क्रिया से ऑक्साइड को कार्बोनिल यौगिक कहते हैं। धातु व कार्बन मोनोऑक्साइड की क्रिया से जो लोग जो यौगिक बनते हैं उन्हें कार्बोनिल यौगिक कहते हैं। संक्रमण धातुएँ इस प्रकार के यौगिक बनाती है। फॉर एग्जाम्पल NiCO का होल फोर टेट्रा कार्बोनिल निकलेट, धातु कार्बोनिल यौगिकों में बंधन। अब जो कार्बोनिल यौगिक बने हैं उन्हें धातु और कार्बोनिल के मध्य कैसा बंध होता है, उनका बंध जो होता है वो किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है, उसको अपन चेक कर लेते हैं। तो कहा गया कि धातु कार्बोनिल यौगिकों में अभिक्रियाशीलता बंधन अन्योन्य क्रिया के आधार पर कैसी होती है। तो बताया कि लिगेंड के भरे हुए संकर कक्षक धातु के खाली संकर कक्षक के साथ, यानी अगर आप धातु की बात करें, मेटल की बात करें और लिगेंड की बात करें, सीओ है ना, तो हमेशा इसके पूरे भरे हुए कक्षक इसमें जाते हैं या इसके जो भरे हुए कक्षक हैं वो इलेक्ट्रॉन इसमें देता है। तो कह रहा है कि लिगेंड के संकर कक्षक धातु के खाली कक्षक में, धातु के खाली कक्षकों में क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देता है। इसे बैक बॉन्डिंग भी कहते हैं, बैक बॉन्डिंग भी कहते हैं, पश्चाबंधन भी कहा जाता है, जो कार्बोनिल यौगिकों में अच्छे से दिखाई देता है। क्लियर, बात समझ आ गई? तो फटाफट लिख दो यस मैम। आगे चलते हैं। सिग्मा बंध बनने पर इलेक्ट्रॉन लिगेंड के धातु की ओर जाते हैं, जिससे धातु पर इलेक्ट्रॉन का घनत्व बढ़ जाता है। साथ ही धातु पर इलेक्ट्रॉन के घनत्व को कम करने के लिए पश्च बंध बनता है। इसमें धातु के भरे हुए डी कक्षक लिगेंड के खाली कक्षकों से अतिव्यापन कर पाई बंध का निर्माण कर देते हैं। अभी आपने देखा ना, जैसे मेटल का जो है ना रिक्त कक्षक, वो किसके लिगेंड के कक्ष से भाग लेता है, तो यहाँ पे जो पाई बंध बनता है वो बंध का होता है आपका एक बंध, एक कक्षक भरा हुआ होता है और दूसरा कक्षक क्या होता है, पूरी तरह से इलेक्ट्रॉन से रिक्त होता है। क्लियर? चलूं आगे, आ जाओ जी आ जाओ। पाई बंध बनने पर इलेक्ट्रॉन धातु से लिगेंड की ओर जाते हैं। सिग्मा और पाई बंध एक दूसरे के सामर्थ्यता को बढ़ाते हैं और क्रियाशीलता पर प्रभाव कहलाता है। यानी कि अगर आपके भरे हुए कक्षक रिक्त कक्षक के साथ बंध बना रहा है तो उनकी क्रियाशीलता ज्यादा है, क्रियाशीलता बढ़ जाती है। सिग्मा बंध पाई बंध में कन्वर्ट होता है, पाई बंध सिग्मा बंध में कन्वर्ट हो रहा है, तो इसमें क्या होता है, मॉलिक्यूल अत्यधिक क्रियाशील हो जाता है। अब आता है लास्ट चैप्टर क्लोज, उपसहसंयोजक यौगिकों के गुण तथा उनके उपयोग। क्या है पहला उपयोग? औषधि के रूप में यानी सिस्प्लेटिनम का उपयोग ट्यूमर यानी कैंसर के निदान में किया जाता है। शरीर में कॉपर की अधिकता को कम करने के लिए डी पेनिसिल एमिन से क्रिया की जाती है, ईडीटीए का काम किया जाता है। वहीं पर शरीर में आयरन की अधिकता को कम करने के लिए भी डैस फेरी ऑक्सीम का उपयोग किया जाता है। ये वो सब कंपाउंड हैं जो कि क्या होते हैं, संकुल यौगिकों के रूप में काम में लिए जाते हैं। ओके, फटाफट एक बार रीडिंग लगाएंगे ताकि आपको बात समझ में आ जाए। चले आ जाइए जी आगे। अब आता है जैव प्रणाली में उपयोग। पेड़ पौधों में भी इसका उपयोग किया जाता है। मैग्नीशियम आयन, हाँ या ना? क्लोरोफिल जो होता है वो आपकी बॉडी में तो नहीं पर प्लांट्स में पाया जाता है फोटोसिंथेसिस के लिए, उसमें कौन सा आयन होता है, मैग्नीशियम। वहीं अपनी बॉडी में जो होता है वो कौन सा आयन होता है, आयरन। क्लियर? हीमोग्लोबिन। तो इस तरह से भी संकुल यौगिकों में ये काम, देखो देखा, रक्त में हीमोग्लोबिन आयन संकुल यौगिक बनाते हैं, शरीर में ऑक्सीजन की कमी को पूरा करते हैं।
ठीक है, विटामिन बी बारह में साइनोकोबालामिन पाया जाता है जो कैल्शियम आयन का संकुल यौगिक होता है। ये याद रखना भाई, किस किस में कौन सा आयन होता है, एग्जाम में पूछा जाता है। आगे उद्योगों में इसका उपयोग, विल्किंसन उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है क्लोरोडो ट्रिस ट्राइफेनिल फास्फीन रोहिडियम, यह एल्कीन का हाइड्रोजनीकरण के लिए भी यूज में लिया जाता है। धातुओं की सतह पर AgAu की परत चढ़ाने पर भी इनके यूज किए जाते हैं। फोटोग्राफी में भी इनका उपयोग किया जाता है। राइट, बात समझ में आ गई होगी। अब आता है कि धातु के निष्कर्षण में भी, धातुओं के शोधन में भी इनका उपयोग किया जाता है। लास्ट है गुणात्मक विश्लेषण में। गुणात्मक विश्लेषण मतलब कि गुणवत्ता बढ़ाने में किसका उपयोग होता है, तो निकल जैसे जो धातुएं होती है डीएमजी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत। डाईमेथिल ग्लाइक ऑक्सीम की क्रिया से संकुल यौगिक का निर्माण होता है, ये पहचान की जाती है। कठोर जल के शुद्धिकरण में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो बात क्लियर हो गई, बात समझ में भी आ गई होगी कि आपको उपयोग में भी बहुत यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाता है, तो अच्छे से पढ़ना, ध्यान रखना कि जो जो चीजें मैंने बताई है आप अच्छे से उनको पढ़ सकें, उनको रिवाइज कर सकें। जब तक आप चीजों को रिवाइज नहीं करोगे बेटा, तब तक बात समझ में नहीं आएगी। है नेक्स्ट क्लास में मैं नए चैप्टर के साथ आऊंगी, तब तक खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो। Thank you.